कैसे हैं आप सभी? जैसा कि आप सभी को पता है, हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था एम्स नॉर्सेट का पेपर और मेमोरी बेस्ड और G M C H two thousand nineteen memory based paper. उसकी सीरीज़ में आज हम लेके आए हैं इमेज बेस्ड क्वेश्चन के बारे में। तो इमेज बेस्ड क्वेश्चन जो है उसके बारे में हम आज हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट जिसमें इमेज हमारा है, इसमें दिखाया गया है क्वेश्चन में आपको स्टीम इनहेलर। ये स्टीम इनहेलर का इमेज है, जो एक ये जो वायर है ये एक इलेक्ट्रिक पोर्ट से कनेक्ट होता है। इलेक्ट्रिक पोर्ट की वजह से इसमें करंट आता है और करंट की वजह से यहाँ पे बॉइलिंग होगी। वाटर हम इसमें फिल करते हैं। एक मैक्सिमम और मिनिमम का मार्किंग रहता है। मैक्सिमम लेवल से हम नीचे रखते हैं। इसके लिए हम प्रेफर करते हैं जो हमारा डिस्टिल वाटर जो रहता है, डिस्टिल वाटर रहता है उसको हम प्रेफर करते हैं। और जब बॉइलिंग होगा तो वाटर गर्म होगा और जो वाटर है वो वेपर की फॉर्म में इसमें बाहर आएगा। और वेपर की फॉर्म में जब बाहर आएगा तो यहाँ पे पेशेंट अपना माउथ प्लेस करता है और जो ये वेपर है जब पेशेंट इनहेल करेगा तो उसके साथ साथ में अंदर जाएगा। और कई कंडीशंस हैं जैसे कोल्ड है, फ्लू, साइनोसाइटिस, नेजल एलर्जी, इन कंडीशंस में ये पेशेंट को रिलीफ प्रोवाइड कराता है। ठीक है, इसका ये मेन पर्पज़ है स्टीम इनहेल करने के लिए। और जो इन स्टीम हम इनहेल करते हैं या पेशेंट स्टीम इनहेल करता है तो इसका क्या पर्पज़ है कि जो हमारा नेजल सीक्रेशंस जो हैं, जो हमारे नेजल सीक्रेशंस हैं या जो हमारा म्यूकस जो होता है उस म्यूकस को ये थिन करता है। म्यूकस थिन होगा तो वो नेजल पासेज से या नेजल पाथवे से ड्रेन आउट होगा, नेजल से बाहर आएगा, नोज से बाहर आएगा और पेशेंट को रिलीफ मिलता है। इसकी वजह से पेशेंट में हेडेक, हेडेक और थ्रोट इरिटेशन, हेडेक और थ्रोट इरिटेशन पेशेंट में देखने को मिल सकता है। ठीक है, दूसरा इमेज हमारा है, दूसरा इमेज हमारा है डीफिब्रिलेटर मशीन। ये एक डीफिब्रिलेटर मशीन है जिसको पेशेंट को जो वेंट्रिकल फिब्रिलेशन है उसको एक परफ्यूजिंग, नॉर्मल परफ्यूजिंग रिदम में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके दो पैड होते हैं, राइट और लेफ्ट। जो राइट पैडल जो होता है या जो राइट पैड होता है, राइट पैडल या राइट पैड जो होता है उसको हम प्लेस करते हैं राइट साइड ऑफ स्टर्नम पे, right side of sternum at third intercostal space, intercostal space. Right and right pedal को right side of sternum at third intercostal space. और जो लेफ्ट पैडल जो हमारा होता है इसका लेफ्ट पैडल को हम प्लेस करते हैं left side of inter, left side of sternum, left side of sternum at fifth intercostal space. Left वाले को फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे, राइट वाले को थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पे, राइट साइड ऑफ स्टर्नम में। ठीक है, जो स्टार्टिंग में जो हम करंट देते हैं वो 200 जूल का देते हैं, मैक्सिमम 360 का दे सकते हैं। और जो पैडल हमने प्लेस किए हैं राइट साइड या लेफ्ट साइड, उनमें से दोनों पैडल पे हमें एटलीस्ट 25 L B S, 25 L B S का प्रेशर देना होता है। यानी कि जब आप पैडल अटैच कर रहे हैं तो पैडल को जो प्रेस करेंगे तो प्रेस करने के लिए एटलीस्ट 25 एल बी एस का प्रेशर आपको देना है। ये सब था डिफिब्रिलेटर पैडल या डिफिब्रिलेटर मशीन के बारे में। इसमें एडल्ट के लिए अगर आप ये डिफिब्रिलेटर यूज़ कर रहे हैं, एडल्ट के लिए अगर आप डिफिब्रिलेटर यूज़ कर रहे हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ जो एडल्ट पैड जो होते हैं वो ही यूज़ करने हैं। लेकिन अगर आप चाइल्ड के लिए यूज़ कर रहे हैं तो चाइल्ड के लिए चाइल्ड पैड को ही प्रायोरिटी देना है, लेकिन अगर चाइल्ड पैड नहीं है तो उसकी जगह आप एडल्ट पैड यूज कर सकते हैं। लेकिन एडल्ट के लिए सिर्फ आपको एडल्ट पैड ही यूज़ करना है, क्योंकि एडल्ट के लिए आप जो प्रेशर जो प्रेशर या जो एनर्जी जो देंगे वो चाइल्ड पैड से इतनी इफेक्टिवली डिलीवर नहीं हो पाएगी, इसलिए एडल्ट पैड को ही यूज़ करना है। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो इमेज है ये एम्स 2017 के एग्जाम में पूछा हुआ है कि ये जो इमेज आपको दिया गया है ये कौन सा प्रेजेंटेशन है। प्रेजेंटेशन जो प्रेजेंटेशन का मतलब यहाँ पे होता है part of foetus present in pelvis, यानी कि पेल्विस में, मदर के पेल्विस में बेबी का कौन सा पार्ट प्रेजेंट है उसके हिसाब से उसको हम बोलते हैं प्रेजेंटेशन। ये चार तरीके का होता है। सिफेलिक प्रेजेंटेशन, सिफेलिक प्रेजेंटेशन का मतलब होता है कि बेबी का हेड जो है वो मदर के पेल्विस में है। दूसरा होता है ब्रीच प्रेजेंटेशन, और ब्रीच प्रेजेंटेशन को हम बोलते हैं podalic, podalic presentation. Breech presentation या पोडलिक प्रेजेंटेशन का मतलब होता है बटक्स इन पेल्विस, बेबी के बटक्स जो है वो पेल्विस में है। इसके अलावा होता है शोल्डर प्रेजेंटेशन। शोल्डर प्रेजेंटेशन का मतलब होता है बेबी के जो शोल्डर हैं वो मदर के पेल्विस में है, ठीक है। इसके अलावा होता है कंपाउंड प्रेजेंटेशन। कंपाउंड प्रेजेंटेशन इस, इसका मतलब है कि more than one part, baby के मोर देन वन पार्ट जो है वो मदर के पेल्विस में एक साथ में प्रेजेंट है, जैसे कि शोल्डर है और उसके साथ में हेड है, शोल्डर प्लस हेड, तो ये एक तरह से हो गया कंपाउंड प्रेजेंटेशन। अब ये जो इमेज आपको दिया गया है इसमें कौन सा प्रेजेंटेशन ये आपसे पूछा गया है। देखिए ये मदर का मान लीजिए पेल्विस है और इस पेल्विस में बेबी का ये बटक्स वाला एरिया प्रेजेंट है, तो बटक्स वाला एरिया प्रेजेंट है उसको हम क्या बोल रहे हैं, ब्रीच या पोडलिक प्रेजेंटेशन। अब ये एक तो हो गया है ब्रीच प्रेजेंटेशन है या पोडलिक प्रेजेंटेशन है, लेकिन ब्रीच प्रेजेंटेशन में भी प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा है, ब्रीच प्रेजेंटेशन में भी प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा है, इसके हिसाब से ब्रीच प्रेजेंटेशन चार तरीके का होता है। प्रेजेंटेशन आपके पास में चार तरीके का है, सिफेलिक, ब्रीच, शोल्डर और कंपाउंड। लेकिन ब्रीच प्रेजेंटेशन में या पोडलिक प्रेजेंटेशन में भी बेबी का कौन सा पार्ट है प्रेजेंट है पेल्विस के, पेल्विस के अंदर, या पहले कौन सा पार्ट प्रेजेंट हो रहा है डिलीवरी के टाइम पे, तो इस बेसिस पे चार तरीके के ब्रीच प्रेजेंटेशन होते हैं। एक होता है कंप्लीट ब्रीच, Complete breech. Complete breech का मतलब होता है बेबी के जो बटक्स हैं वो पेल्विस में रहेंगे। बटक्स पेल्विस में रहेंगे, ये हमने यहाँ पे बताया है कि ब्रीच प्रेजेंटेशन में बटक्स पेल्विस में रहेंगे। तो बटक्स जो है वो तो सारे ही ब्रीच प्रेजेंटेशन जो हम चार जो डिस्कस करने वाले हैं अभी, उन सभी चारों प्रेजेंटेशन में ही ब्रीच या बटक्स बेबी का जो पार्ट है वो पेल्विस में प्रेजेंट रहेगा। लेकिन किस किस तरीके से रहेगा, इसके साथ में कौन कौन सी और कंडीशन ऐड होगी, वो यहाँ पे बात करनी है। तो कंप्लीट ब्रीच में बेबी का बटक्स प्रेजेंट रहेगा पेल्विस में और बेबी का जो एटीट्यूड है वो कंप्लीट फ्लेक्शन रहेगा। Flexion attitude with buttocks, baby के बटक्स प्रेजेंट हैं, बेबी फ्लेक्शन एटीट्यूड में है। ये हो गया कंप्लीट ब्रीच। दूसरा होता है frank breech. Frank breech, frank breech में क्या होगा, बेबी के बटक्स जो है वो पेल्विस में प्रेजेंट रहेंगे, इसके साथ में बेबी का हेड फ्लेक्स रहेगा, ठीक है, हेड का फ्लेक्शन रहेगा। अपर एक्सट्रीमिटी जो है, अपर एक्सट्रीमिटी वो भी फ्लेक्स रहेंगी, ठीक है। और जो लेग है, बेबी के जो लेग है या लोअर एक्सट्रीमिटी जो है वो स्ट्रेट रहेगी या एक्सटेंडेड रहेगी, एक्सटेंडेड टुवर्ड हेड। देखिए फ्रैंक प्रेजेंटेशन में या फ्रैंक ब्रीच में क्या होगा, बेबी के बटक्स जो है वो मदर के पेल्विस में प्रेजेंट रहेगा। ये देखिए बटक्स मदर के पेल्विस में प्रेजेंट है। हेड फ्लेक्शन, ये हेड का फ्लेक्शन हो रखा है। अपर पार्ट फ्लेक्स, ये बेबी के जो अपर एक्सट्रीमिटीज है ये फ्लेक्स हो रखे हैं। लेग स्ट्रेट और एक्सटेंड टुवर्ड हेड, देखिए लेग का जो है वो एक्सटेंशन हो रखा है और लेग का यहाँ पे एक्सटेंशन आपको देखने को मिल रहा है और ये एक्सटेंडेड टुवर्ड हेड, हेड की तरफ एक्सटेंडेड हो रखे हैं, यानी कि सर की तरफ इसके पैर आ रखे हैं। तो ये हो गया हमारा फ्रैंक ब्रीच। तो ये इमेज जो है ये किस चीज़ का इमेज है, ये फ्रैंक ब्रीच का इमेज है, ठीक है, क्योंकि बदर जो बेबी है उसका बटक्स पेल्विस में प्रेजेंट है, हेड का फ्लेक्शन है, अपर एक्सट्रीमिटीज़ का फ्लेक्शन है, लेकिन जो लोअर एक्सट्रीमिटीज़ है उसका एक्सटेंशन हो रखा है या ये जो है स्ट्रेट लेग है। अगर यहीं पे जो हम तीसरा बात कर रहे थे ब्रीच प्रेजेंटेशन में कंप्लीट हो गया, फ्रैंक हो गया। तीसरा होता है हमारा footling, footling breech. Footling breech में क्या है, बेबी के जो बोथ थाई है, थाई और जो लेग वो पार्शियली एक्सटेंडेड रहेंगे और मदर के जो पेल्विस का जो ब्रीम है वहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे बोथ थाई और लेग्स। ये उसको हम बोलेंगे फुटलिंग प्रेजेंटेशन। एक होता है नीलिंग प्रेजेंटेशन, बेबी के जो थाई है वो एक्सटेंडेड रहेंगे और बेबी का जो नी है वो फ्लेक्स रहेगा और जो नी है वो मदर के पेल्विस में प्रेजेंट रहेगा, पेल्विक ब्रीम पे प्रेजेंट रहेगा, तो उसको हम बोल रहे हैं नीलिंग प्रेजेंटेशन। इस तरह से प्रेजेंटेशन टोटल चार होते हैं। कौन कौन से, सिफेलिक, ब्रीच, शोल्डर और कंपाउंड प्रेजेंटेशन। लेकिन ब्रीच प्रेजेंटेशन में बात करें तो ब्रीच प्रेजेंटेशन में जो जो प्रेजेंटिंग पार्ट है उसके हिसाब से ब्रीच प्रेजेंटेशन को चार में डिवाइड किया गया है, complete breech, frank breech, footling breech और नीलिंग ब्रीच, ठीक है। प्रेजेंटिंग पार्ट जो है मोस्ट कॉमन अगर प्रेजेंटेशन की अगर हम बात करें मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन की अगर बात करें तो ये हमारा सिफेलिक प्रेजेंटेशन होता है, सिफेलिक प्रेजेंटेशन। और सिफेलिक प्रेजेंटेशन में भी सिफेलिक का मतलब है कि बेबी का हेड जो है वो पहले पेल्विस में प्रेजेंट रहेगा, तो इसको हम बोलते हैं सिफेलिक प्रेजेंटेशन। और सिफेलिक प्रेजेंटेशन में सिफेलिक प्रेजेंटेशन के टाइम पे कौन-कौन से पार्ट होते हैं उसकी अगर यहाँ पे हम बात करें तो वर्टेक्स, यानी कि बेबी का ये स्कैल्प वाला या हेड वाला एरिया जो है ये प्रेजेंट रहेगा, इसको हम बोल रहे हैं वर्टेक्स। अगर ये वाला एरिया प्रेजेंट है तो इसको हम बोलते हैं ब्रो, फेस, ठीक है। अगर बेबी का हेड पेल्विस में प्रेजेंट है उसको हम बोलते हैं सिफेलिक प्रेजेंटेशन। अब सिफेलिक प्रेजेंटेशन में भी बेबी का कौन सा पार्ट, अ, पेल्विस के अंदर प्रेजेंट है उसके हिसाब से प्रेजेंटिंग पार्ट डिवाइड करें तो वर्टेक्स होता है, ब्रो होता है और एक होता है फेस। तो most common presentation is the cephalic presentation. और मोस्ट कॉमन प्रेजेंटिंग पार्ट की अगर यहाँ पे बात करें तो वो होता है वर्टेक्स। 96% या 96% केसेज में सिफेलिक प्रेजेंटेशन के 96% केसेज में वर्टेक्स प्रेजेंटेशन बेबी का रहता है, या वर्टेक्स जो है वो सिफेलिक प्रेजेंटेशन में प्रेजेंटिंग पार्ट रहता है। इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा आपका फ्रैंक ब्रीच, क्योंकि बेबी का हेड ये फ्लेक्स हो रखा है, अपर एक्सट्रीमिटीज फ्लेक्स हो रखी है, लेकिन जो लोअर एक्सट्रीमिटीज है वो स्ट्रेट हो रखी है और एक्सटेंडेड है टुवर्ड द हेड साइड, और बेबी का जो बटक्स एरिया है वो मदर के पेल्विस में प्रेजेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये इमेज जो है ये एक रेने क्लिप एप्लीकेटर का है। रेने क्लिप एप्लीकेटर, यहाँ पे आपको एक ओपन स्पेस दिख रहा है और ये इसके जो फेनेस्ट्रेटेड क्लिप है इसको लॉक किया जाएगा, ये लॉक्ड वाला है, तो जब इसको कम्प्लीटली आप क्लोज करेंगे तो ये लॉक हो जाएगा। इन दोनों को पास में लेके आएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा। क्लोज होने की वजह से यहाँ पे कंप्रेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसका क्या यूज है, ये ब्लीडिंग को कंट्रोल करता है, ब्लीडिंग को कंट्रोल करता है। इसका रेने क्लिप एप्लीकेटर जो है वो ब्लीडिंग को कंट्रोल करता है। कैसे कंट्रोल करता है, ये हम अप्लाई करते हैं स्कैल्प, स्कैल्प टिश्यू के एज पर, यानी कि जो हमारे स्कैल्प टिश्यू होते हैं वहाँ पे अगर ब्लीडिंग हो रही है तो वहाँ पे हम इनको अप्लाई करते हैं, इसको अप्लाई करते हैं रेने क्लिप एप्लीकेटर को, और ये वो टिश्यू के एज को कंप्रेस करेगा। कंप्रेस कौन सा होगा, मैकेनिकल कंप्रेशन यहाँ पे होगा, क्योंकि आपको इसको प्रेस करके रखना पड़ेगा, यानी इसको अप्लाई कर देंगे उस एज पे, इस स्ट्रक्चर को, और इसको लॉक कर देंगे। लॉक करने की वजह से वहाँ पे मैकेनिकल कंप्रेशन आपको देखने को मिलेगा, और मैकेनिकल कंप्रेशन की वजह से वहाँ पे जो ब्लीडिंग है उसको मिनिमाइज आप कर सकते हैं। इसलिए ब्लीडिंग कंट्रोल करने के काम में आता है। स्कैल्प टिश्यू एज को कंप्रेस करके मैकेनिकल, अ, कंप्रेशन क्रिएट किया जाता है, और मैकेनिकल कंप्रेशन क्रिएट होने की वजह से ब्लीडिंग कंट्रोल होती है। इसको हम बोलते हैं रेने क्लिप एप्लीकेटर। आप इस इमेज को अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये कौन सा इमेज है आपसे पूछा गया है। इसको हम बोलते हैं I P C device. I P C device, I P C device का मतलब क्या होता है, इंटरमिटेंट, Intermittent pneumatic, pneumatic compression device. Intermittent pneumatic compression device को बोलते हैं आईपीसी। इंटरमिटेंट मतलब होता है बीच बीच में, न्यूमेटिक मतलब जहाँ पे एयर को कंप्रेशन, एयर से कंप्रेशन जहाँ पे बीच बीच में क्रिएट किया जाता है उसको हम बोलते हैं IPC device. Intermittent pneumatic compression device. देखिए ये इसमें एक इस तरह की कवरिंग होती है, इस कवरिंग को आप चैन की हेल्प से क्लोज कर देते हैं, ये चैन की वजह से क्लोज हो गया है, ठीक है। अब इसका जो है ये कनेक्शन है, जैसे एयर मैट्रेस में कनेक्शन रहता है एक मशीन से, एयर मैट्रेस जो हम प्रेशर सोर वाले पेशेंट के लिए यूज़ करते हैं उसी तरह से इसमें भी एक, वो भी एक न्यूमेटिक कंप्रेशन डिवाइस है, लेकिन वो कंप्रेशन नहीं है, वो एक फ्लैट सरफेस पे आप अप्लाई कर सकते हैं, उसमें भी लेकिन एयर का ही यूज होता है। उसमें जो मशीन अटैच रहती है वो एक एयर जो फिल करती है इस लेयर में, या जो हमारा मैट्रेस जो होता है एयर मैट्रेस उसमें। अब इसमें भी सेम कनेक्शन है, ये जो कनेक्शन है वायर का, ये जो कनेक्शन है वायर्स का, ये मशीन जो है ये यहाँ पे एयर फिल करने का काम कर रही है दोनों में, और ये एयर जब फिल हो जाएगी, इसको आप लोअर एक्सट्रीमिटीज़ पे अप्लाई किया हुआ है, देखिए यहाँ पे एयर फिल हो जाने की वजह से यहाँ पे एयर क्रिएट होगी, एयर क्रिएट होगी तो यहाँ पे जो कंप्रेशन है वो लोअर लिम्स पे या लोअर एक्सट्रीमिटीज़ पे कंप्रेशन होगा। कंप्रेशन किसकी वजह से हो रहा है? एयर की वजह से। बीच बीच में होता है, यानी कि एक बार हो गया फिर रिलैक्स हो जाएगा, फिर वापस से होगा फिर रिलैक्स हो जाएगा। तो इंटरमिटेंट यानी कि बीच बीच में हो रहा है, न्यूमेटिक मतलब एयर का यूज हो रहा है, कंप्रेशन एयर जो कंप्रेशन कर रही है, तो इसलिए हम इसको बोल रहे हैं इंटरमिटेंट न्यूमेटिक कंप्रेशन डिवाइस। इसका क्या यूज होता है? जो हमारा ब्लड वेसल्स होता है, लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के जो ब्लड वेसल्स हैं या जो वेन्स जो होती हैं वो हमारे ब्लड को रिटर्न करती है वापस से हार्ट की साइड में, inferior vena cava superior vena cava के थ्रू वापस से हार्ट की साइड में लेके जाती है। तो यहाँ पे पेशेंट में जो पेशेंट लंबे समय तक हैं या जो ओल्ड एज के पेशेंट हैं या जिनको मोबिलिटी स्ट्रिक्ट किया हुआ है, उन पेशेंट के लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के ब्लड फ्लो को हार्ट की तरफ बढ़ाने के लिए और उनके वेन और जो लोअर लेग्स की जो एक्सट्रीमिटीज़ है उनमें ब्लड क्लोट्स को प्रिवेंट करने के लिए जो या venous stasis, venous stasis veins में ब्लड को रोकने के लिए, वेनस स्टेसिस यानी कि वेन्स में जो ब्लड है वो एक जगह पर रुक जाए, या prevent blood clots in vein, veins में ब्लड क्लोट को प्रिवेंट करने के लिए या लोअर एक्सट्रीमिटीज से ब्लड को वापस से हार्ट की तरफ भेजने के लिए जो कंप्रेशन की हेल्प से, यहाँ पे कंप्रेशन जब क्रिएट होगा तो जो ब्लड है वो वापस से हार्ट की साइड में जाएगा, वेनस स्टेसिस को हम मिनिमाइज कर पाएंगे, ब्लड क्लोट्स को फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा क्योंकि वहाँ पे ब्लड अगर लंबे टाइम तक नहीं रुकेगा तो वहाँ पे ब्लड क्लोट्स नहीं बनेंगे। तो इस वजह से इस डिवाइस का यूज़ किया जाता है। इसमें एयर का यूज़ करते हैं, बीच बीच में ये काम करती है, कंप्रेशन क्रिएट करती है, तो कंप्रेशन की वजह से जो ब्लड है वो वापस हार्ट की साइड में जाएगा। इसको हम बोलते हैं इंटरमिटेंट न्यूमेटिक डिवाइसेस, ठीक है, intermittent pneumatic devices. Next image आपका, नेक्स्ट इमेज आपका है मर्फी आई। देखिए ये एक हमारे पास में ट्यूब है, ये बैलून बना हुआ है, उस पर आगे चल के ये ट्यूब वापस से कंटिन्यू हो रही है। यहाँ पे इसकी ओपनिंग है, लास्ट ओपनिंग है, और इसके अलावा एक यहाँ पे भी ओपनिंग है जो मैं अभी रेड कलर से डिनोट कर रहा हूँ आपके सामने।
ये एक ओपनिंग और है, लेकिन जो आपकी ट्यूब है वो मैं येलो कलर वाला जो ये ब्लू कलर वाला जो बना रहा हूँ, ये यहाँ तक आपकी ट्यूब है, ईटी ट्यूब है, यहाँ पे आपका कनेक्शन ख़त्म हो रहा है, ठीक है। यानी कि जो कनेक्शन ट्यूब, अगर मैं दूसरा इमेज यहाँ पे बनाऊँ तो मान लीजिए ये आपका ईटी ट्यूब है, यहाँ पे आपका बैलून है जो इन्फ्लेट होगा, ठीक है। इसके अलावा ये जो आपकी ट्यूब है इस तरह से कंटिन्यू है और कंटिन्यू चल के यहाँ पे एक होल है, ठीक है, जहाँ पे ये एंड हो रही है। लेकिन इसके अलावा एक जो मैं रेड कलर का अभी बना रहा हूँ, यहाँ पे भी एक हल्की सी ओपनिंग होती है। तो ये ही यहाँ पे पूछा गया है कि ये जो ओपनिंग है ये क्या है, ये मर्फी आई, मर्फी आई इसको हम बोलते हैं। इस ओपनिंग के बारे में सबसे पहले डॉक्टर मर्फी ने बताया था, इसलिए हम इसका नाम उन्हीं के नाम से रखते हैं, मर्फी आई के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। इस ट्यूब का क्या काम होता है या इस ओपनिंग का क्या काम होता है कि जो मर्फी आई है ये एक होल है, ये क्या है, एक होल है, at the hole at the tip of endotracheal tube, hole at the tip of, ये टिप हो गया, ठीक है, ये वाला टिप है, तो ये यहाँ पे जो ओपनिंग है इसको हम बोल रहे हैं Murphy eye, hole at the tip of endotracheal tube to prevent, to prevent obstruction. मान लीजिए आपने इस ईटी ट्यूब को किसी पेशेंट में डाला है, ठीक है, ये आपने ट्रेकिया के अंदर में डाला और मान लीजिए ये वाला जो एंड है जो भी मैं रेड कलर से डिनोट कर रहा हूँ वापिस से, ये मान लीजिए इस ट्रेकियल वॉल के कॉन्टैक्ट में आ जाने की वजह से, ये यहाँ पे बिल्कुल ही कॉन्टैक्ट में आ जाने की वजह से या इसमें म्यूकस भर जाने की वजह से ये मान लीजिए ब्लॉक हो गया, तो अब पेशेंट को रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम आए नहीं आए, इसके लिए ये एक ओपनिंग हमारे पास में प्रेजेंट रहती है मर्फी आई वाली, ताकि जो हम एयर ऊपर से पेशेंट को दे रहे हैं या ऑक्सीजन जो पेशेंट को दे रहे हैं वो ऑक्सीजन वापस से यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो जाने की वजह से नहीं जा पाएगी, तो वो मर्फी आई के थ्रू से या मर्फी आई से पास होकर के पेशेंट के ट्रेकिया में या पेशेंट के अंदर चली जाए। ये इसका पर्पज़ है मर्फी आई का, कि अगर जब जो ईटी ट्यूब हमारी है उसकी जो लास्ट ओपनिंग है या जो मेन ओपनिंग है वो अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है ट्रैकियल वॉल के कॉन्टैक्ट में आ जाने की वजह से या म्यूकस के फिल हो जाने की वजह से या किसी भी और दूसरे रीजन से, तो वहाँ पे जो ऑब्स्ट्रक्शन हो जाने की वजह से पेशेंट का ऑक्सीजन लेवल है वो गड़बड़ हो जाएगा, पेशेंट को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी। इसीलिए मर्फी आई जब रहेगी तो मर्फी आई वाले एरिया से ऑक्सीजन पेशेंट को ट्रेकिया में चली जाएगी या पेशेंट को डिलीवर हो पाएगी। इसलिए अगर मान लीजिए आपने ईटी ट्यूब पेशेंट को डाल दिया और जो लास्ट ओपनिंग जो हमारी पेशेंट की रहती है इंडोट्रेकियल ट्यूब की, मान लीजिए वो ऑब्स्ट्रक्शन हो गया तो पेशेंट को डिलीवर नहीं हो पाएगी ऑक्सीजन, और मर्फी आई वाला जो ओपनिंग है उसके थ्रू पेशेंट को ऑक्सीजन डिलीवर हो पाए, ये इसका मेन पर्पज़ रहता है। डॉक्टर मर्फी ने इसको डिस्कवर किया था, इसलिए हम मर्फी के नाम से या मर्फी आई के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपका है इन्फ्यूजन पंप, देखिए ये एक इन्फ्यूजन पंप है। इसके अलावा भी कई तरह के इन्फ्यूजन पंप जो आते हैं आजकल और भी ज़्यादा मैकेनिकल और एडवांस जो आ गए हैं, उनमें हम बात करें तो इस तरह का या इतना बड़ा मॉडम ये इनका बड़ा साइज़ नहीं होता है। ये इन्फ्यूजन पंप का आपका मतलब ये पता होना चाहिए कि जो हम ऐसी मेडिसिन जिनको कंट्रोल्ड अमाउंट में देना होता है या एक डिजायर्ड और लंबे समय तक वो मेडिकेशन चलती है। मान लीजिए आपको कोई भी एक मेडिसिन है वो पेशेंट को डिलीवर कराना है ट्वेंटी एम एल पर आवर। अभी आप ट्वेंटी एम एल पर आवर तो फिक्स कंटिन्यू ऐसे मेडिसिन या कोई भी कार्डियक मेडिकेशन है या जो तो दूसरा मेडिकेशन है उसको इस हिसाब से डिलीवर नहीं कर पाएंगे। तो आप उस मेडिसिन को क्या करेंगे, डाइल्यूट करके या जिस तरह से आपको देना है उस पेशेंट को, उसको डाइल्यूट करने के बाद या किसी सिरिंज में लेकर के आप उसको इन्फ्यूजन पंप से कनेक्ट कर देंगे। इन्फ्यूजन पंप में ये सारी सेटिंग्स आती हैं कि मेडिसिन का क्या नाम है, मेडिसिन का डोज कितना है, आप कितने एम एल पर आवर के हिसाब से पेशेंट को डिलीवर करना चाहते हैं या कितना माइक्रोग्राम पर एम एल या कितना माइक्रोग्राम पर आवर के हिसाब से डिलीवर करना चाहते हैं। ये सारी सेटिंग्स अलग-अलग और जो एडवांस इन्फ्यूजन पंप जो आते हैं उनमें सारी चीज़ें ये होती है। तो आप उसमें सिरिंज को कनेक्ट करेंगे, सिरिंज को कनेक्ट करने के बाद में इसकी सेटिंग्स में जाकर के आप उसको चेंज कर देंगे कि मुझे ये मेडिसिन ट्वेंटी एम एल पर आवर पे डिलीवर करानी है, तो ट्वेंटी एम एल पर आवर आप सेट कर देंगे। उस सिरिंज को आईवी लाइन के थ्रू पेशेंट से कनेक्ट कर देंगे। पेशेंट से कनेक्ट कर देने के बाद में वो मेडिकेशन जो आपकी है वो ट्वेंटी एम एल पर आवर पे पेशेंट को कंटिन्यूसली डिलीवर होती रहेगी। तो कंट्रोल्ड अमाउंट में और एक फिक्स लेवल पे या फिक्स्ड, फिक्स्ड रेट पे जो पेशेंट को मेडिसिन देनी होती है उसके लिए हम इन्फ्यूजन पंप डिवाइस का यूज करते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपका है फुट बोर्ड। ये इमेज जो आपको दिखा गया है ये, ये एक कंफर्ट डिवाइस है जो पेशेंट के फुट, फुट एंड साइड में, बेड के फुट एंड साइड में या पेशेंट के फुट एंड साइड में हम रखते हैं। फुट बोर्ड इसको हम बोलते हैं। इसका क्या काम होता है, ये जो डिवाइस है इसको पेशेंट के फुट एंड पे रखते हैं हम, फुट एंड ऑफ पेशेंट और बेड। ये क्या करती है, serve as support, serve as support for his feet, यानी कि पेशेंट के फुट को सपोर्ट प्रोवाइड कराती है। देखिए यहाँ पे पेशेंट के फुट के साथ में कनेक्टेड है और यहाँ पे बेड के एंगल से लास्ट में है, यानी कि पेशेंट के फुट और बेड के एंगल से के बीच में है। पेशेंट के फुट को यहाँ पे सपोर्ट प्रोवाइड करा रही है। पेशेंट का हेड फिट जो है ये इस तरह से या बाहर की साइड में नहीं ट्विस्ट हो सके, इसके लिए हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं फुट बोर्ड। इसका मेन पर्पज़ क्या है, ये किस चीज़ की बनी होती है, ये वुड, प्लास्टिक या हैवी कैनवास जो मटेरियल होता है उसकी भी बनी हो सकती है। वुड की, प्लास्टिक की, हैवी कैनवास मटेरियल की बनी हो सकती है। पेशेंट के फुट ड्रॉप को प्रिवेंट करते हैं। पेशेंट के इसका क्या पर्पज है, to prevent, to prevent foot drop, foot drop को प्रिवेंट करने के लिए और सपोर्ट पेशेंट फीट, पेशेंट के फीट को सपोर्ट करने के लिए और फुट ड्रॉप को प्रिवेंट करने के लिए इस डिवाइस का यूज किया जाता है। ये एक कंफर्ट डिवाइस है, फुट बोर्ड इसको हम बोलते हैं। वुड, प्लास्टिक या हैवी कैनवास मटेरियल की बनी होती है। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट डिवाइस आपको दिख रहा है मैट्रेस। ये बेड मैट्रेस है, ठीक है। पेशेंट के जो बेड होता है उसके ऊपर इसको लगाया जाता है, पेशेंट को कंफर्ट देने का इसका मेन पर्पज़ होता है। इसके ऊपर हम बेडशीट अप्लाई करते हैं। ये बेड मैट्रेस है। बेड मैट्रेस के अगर हम एडिक्वेट साइज़ की बात कर ले तो इसका जो साइज़ होता है वो 190 सेंटीमीटर लॉन्ग और 90 सेंटीमीटर वाइड, यानी कि ये वाली जो डिस्टेंस है ये होनी चाहिए 90 सेंटीमीटर और ये जो लेंथ होनी चाहिए वो होती है 190 सेंटीमीटर। अगर इसको हम इंचेस में काउंट करें तो ये 76 इंच होता है और ये 36 इंच होता है, ठीक है। ये थर्टी, 36 इंच और ये होता है 76 इंच, ठीक है। ये मैट्रेस का साइज है 190 सेंटीमीटर लेंथ और 90 सेंटीमीटर विड्थ, ठीक है। ये एक एडिक्वेट मैट्रेस का साइज है। अब अगर हम साइज़ की ही बात कर रहे हैं तो साइज़ की यहाँ पे हम बात करें बेडशीट के साइज़ की, जो इसके ऊपर हम बेडशीट अप्लाई करेंगे उस बेडशीट का क्या साइज़ होना चाहिए। एडिक्वेट बेडशीट के साइज़ की बात करें तो 108 इंच लॉन्ग और 76 इंच विड्थ, 108 इंच लंबी बेडशीट होनी चाहिए और 76 इंच विड्थ होनी चाहिए। अगर पिल्लो के साइज़ की हम बात करें, ये भी एक कंफर्ट डिवाइस है पेशेंट के लिए, तो अगर पिल्लो की हम बात करें तो पिल्लो का जो साइज़ है वो 60 सेंटीमीटर लेंथ, 45 सेंटीमीटर विड्थ और 10 सेंटीमीटर जो है ये इसकी थिकनेस होनी चाहिए, ठीक है। 60 सेंटीमीटर लेंथ, 45 सेंटीमीटर विड्थ और 10 सेंटीमीटर जो है वो इसकी थिकनेस होनी चाहिए। एक एडिक्वेट पिल्लो साइज़ है। अगर पिल्लो कवर की साइज़ की हम बात करें, पिल्लो कवर जो है तो उसके साइज़ की बात की जाए तो 65 सेंटीमीटर लेंथ होनी चाहिए और 50 सेंटीमीटर जो है इसकी विड्थ होनी चाहिए। यानी कि जो हमारा पिल्लो है उससे 5 सेंटीमीटर ज़्यादा यहाँ पे 60 से 65 हो गया और 45 से 50 हो गया। तो बेडशीट का size 108 inch long, 76 inch width, pillow 60 centimetre width length, 45 centimetre width और 10 centimetre thickness, pillow cover 65 centimetre length, 50 centimetre width. Bed mattress की बात करें तो 190 सेंटीमीटर लॉन्ग और 90 सेंटीमीटर विड्थ। ये भी एक कंफर्ट डिवाइस है, एयर मैट्रेस है। ये कई तरह के वाटर मैट्रेस भी आते हैं, वो भी एक कंफर्ट डिवाइस के रूप में यूज़ किया जाता है। एक एयर मैट्रेस भी होता है जो हम इस मैट्रेस के ऊपर में ही उस एयर मैट्रेस को अप्लाई करते हैं। उसमें एक मशीन कनेक्टेड रहती है जो न्यूमेटिक कंप्रेसर जैसे डिवाइस हमने भी पढ़ी थी, इसी तरह से एयर उसमें फिल की जाती है, वो बीच बीच में से ऐसे स्वेलिंग हो जाती है, उसमें फूल जाता है वो एयर की वजह से, और पेशेंट के जो प्रेशर पॉइंट्स हैं उनको रिलीफ मिलता है और उसकी वजह से पेशेंट को बेड सोर या लंबे जो बेड रिडन पेशेंट रहते हैं उनके लिए हम इसको अप्लाई के करते हैं एक कंफर्ट डिवाइस के रूप में। नेक्स्ट डिवाइस आपका है या नेक्स्ट इमेज जो आपके लिए है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये तो इसमें कुछ बताने का नहीं है, ये एक बीपी इंस्ट्रूमेंट है, इसको हम बोलते हैं रिस्ट, रिस्ट Wrist blood pressure monitor. तो ठीक है, ये हमारा जो इमेज है ये है रिस्ट ब्लड प्रेशर मॉनिटर है। इसके रिगार्डिंग कई क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उससे हम यहीं पे अगर हल्की सी बात कर लें, अगर जब हम ब्लड प्रेशर मॉनिटर कर रहे हैं उस टाइम अगर पेशेंट का आर्म, पेशेंट का ब्लड प्रेशर मॉनिटर करते टाइम अगर पेशेंट का arm above level of heart, above the level of heart, यानी कि पेशेंट का आर्म अगर लेवल ऑफ हार्ट से ऊपर है तो उस टाइम हमारा बीपी किस तरह का आएगा, ये हम यहाँ पे बात करें तो हमारा बीपी जो है या पेशेंट का BP false low blood pressure. अगर पेशेंट का आर्म जहाँ से आप बीपी मेजरमेंट कर रहे हैं वो लेवल ऑफ हार्ट, हार्ट के लेवल से ऊपर है तो उस टाइम पेशेंट का low BP, false low BP आपको देखने को मिलेगा अगर arm above level of heart है। अगर दूसरी बात हम यहाँ पे करें, अगर पेशेंट का arm above the above above level of heart है और दूसरी टाइम अगर arm below the level of heart, below the level of heart, अगर पेशेंट का आर्म लेवल ऑफ हार्ट से नीचे है तो उस टाइम हमें false high BP, falsely high BP देखने को मिलेगा। अगर पेशेंट का आर्म लेवल ऑफ हार्ट से ऊपर है तो फाल्स लो देखने को मिलेगा। अगर पेशेंट का arm below the level of heart है तो फाल्सली हाई बीपी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये दोनों बातें, पेशेंट का आर्म लेवल अगर हार्ट लेवल पे है या उससे ऊपर है या नीचे, ये दोनों क्वेश्चंस जो हैं ये एम्स पहले पूछ चुका है। एम्स जोधपुर में और AIIMS DELHI में ये दोनों क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि अगर पेशेंट का जो ब्लड प्रेशर जिस आर्म से आप मेजर कर रहे हैं वो below the level of heart है तो आपको कौन सा रीडिंग देखने को मिलेगा, अगर below the level of heart है तो फाल्स हाई देखने को मिलेगा और अगर above the level of heart है तो फाल्सली लो बीपी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर यहीं पे और बात करें, अगर बीपी कफ जो आपने पेशेंट को टाई किया है, बीपी कफ अगर बीपी कफ अगर आपका लूज है, अगर बीपी कफ लूज है तो आपको हाई रीडिंग यहाँ पे देखने को मिलेगी, ब्लड प्रेशर की जो रीडिंग है वो हाई देखने को मिलेगी। अगर बीपी कफ जो है आपका वो नैरो है, बीपी कफ इज नैरो, यानी कि जो हम पेशेंट के या पेशेंट का जो आर्म का जो सरकमफेरेंस है उसके हिसाब से ब्लड प्रेशर कफ का यूज करते हैं, अगर वो कफ आपका नैरो है तो रीडिंग हाई आपको देखने को मिलेगी, रीडिंग हाई देखने को मिलेगी। ठीक है, और अगर इसके अलावा पांचवी बात करें, हम यहाँ पे ये पांचों पॉइंट डिस्कस करें कि अगर जो आपने बीपी कफ अप्लाई किया है, ब्लड प्रेशर कफ जो आपने अप्लाई किया है पेशेंट के आर्म पे, जो प्रेशर अप्लाई की, जो ब्लड प्रेशर कफ अप्लाई किया है वो लूजली ओवरलैपिंग, लूजली ओवरलैपिंग, अगर लूज है और ओवरलैप कर रहा है लूजली तो ये फाल्सली, फाल्सली लोअर रीडिंग आपको देखने को मिलेगी। ये सब था ब्लड प्रेशर का कफ, अगर आप कहाँ कहाँ पे लगा रहे हैं, लूज लगा रहे हैं, हाई लगा रहे हैं, टाई जो आपने किया है वो आर्म जो पे वो below the level of heart है या above the level of heart है, या नैरो कफ है आपका या विड्थ कफ है, तो उस तरह से ब्लड प्रेशर की रीडिंग में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की है। इसके अलावा नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये फोलिज कैथेटर है। यहाँ से आप, अ, उसको मेडि जो यहाँ पे जो बैलून होगा उसको इन्फ्लेट करने के लिए एक पोर्ट है, दूसरा जो है वो कैथेटर ड्रेनेज बैग जो रहता है उससे कनेक्ट करने के लिए है। ये यहाँ पे हम नॉर्मल <coughs> यहाँ पे हम नॉर्मली टेन टू ट्वेंटी एम एल का अमाउंट इंसर्ट कराते हैं यहाँ से इस पोर्ट से, और फिर यहाँ पे जो बैलून है वो आपको खुला हुआ देखने को मिलेगा। ये फोलिज कैथेटर का डिजाइन है। इसके अलावा ये एक सिलिकॉन शेप में भी आता है। सिलिकॉन कैथेटर को आप at least three weeks, three weeks तक एक जगह पे रख सकते हैं। थ्री वीक बाद में उसको रिप्लेस करना रहता है सिलिकॉन कैथेटर को। नेक्स्ट इमेज आप सर्जिकल, सर्जिकल हेड लैंप, ये जो आपको दिख रहा है ये हेड पे अप्लाई किया हुआ है। सर्जिकल का मतलब यहाँ पे आप ये यूज़ कर सकते हैं, ये सर्जरी के दौरान यूज़ किया जा रहा है, तो ये स्टेराइल होना चाहिए या तो या डिसइनफेक्टेंट इसमें यूज करके या इसको क्लीन करके स्पिरिट स्वैब से तब हमें यूज़ करना होता है, ताकि अगर जब पेशेंट यहाँ पे सर्जरी, सर्जरी पेशेंट की की जा रही है, हेड लैंप है यानी कि फिजिशियन ने या सर्जन ने अपने हेड पे अप्लाई इसको किया हुआ है, यहाँ से जो ये लाइट यहाँ पे पेशेंट को आप ये जो डायरेक्ट है लाइट पेशेंट पे फोकस करेगी, इसके सर्जन अपने, अ, खुद के अकॉर्डिंग उसको कैसा देखना चाह रहा है, उसको लाइट चाहिए या नहीं चाहिए, किस एंगल पे लाइट चाहिए, कहाँ पे लाइट चाहिए, वो उसको सबको अपने आप ही अगर सर्जन मैनेज कर रहा है तो जहाँ पे असिस्टेंट की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, फिजिशियन या सर्जन जो रहता है आपका वो अपने अकॉर्डिंग इसको सेट करता है। ये सर पे अप्लाई की जाती है ताकि पेशेंट या जो सर्जन है आपका यहाँ पे जो भी चीज़ देखना चाहे उसको क्लियरली विजुअलाइज हो। इसको हम बोल रहे हैं सर्जिकल हेड लैंप, ये हेड पे लगाई जा रही है, इसको हम बोल रहे हैं surgical head lamp. Next image आप, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा है कुलेन साइन का यहाँ पे आंसर। देखिए ये दो इमेज आपको यहाँ पे दी गई है, ये इसमें थोड़ा क्लियरली नहीं समझ में आ रहा है आपको, लेकिन ये आप रखिए कि ये पेशेंट का या किसी भी कैंडिडेट का अम्बिलिकस है और यहाँ पे कुछ आपको देखने को मिल रहा है, ये डिस्कलरेशन हो रखा है, ब्लू कलर का हो सकता है ये, ठीक है। अगर पेशेंट के यहाँ पे कुलेन साइन की अगर हम बात करें तो कुलेन साइन क्या होता है? कुलेन साइन का मतलब होता है bluish, bluish discoloration of abdomen, abdomen and पेरी अम्बिलिकल एरिया। ये अम्बिलिकस है और ये इसके चारों ओर जो साइड है ये पेरी अम्बिलिकल एरिया होगा, तो ये अम्बिलिकस के साइड में एरिया आ रहा है, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं peri umbilical area. Peri umbilical area अगर आपको ब्लूइश डिस्कलरेशन में देखने को मिल रहा है, एब्डोमेन का या पेरी अम्बिलिकल एरिया का ब्लूइश डिस्कलरेशन आपको देखने को मिल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं कुलेन साइन। कुलेन साइन। अब कुलेन साइन कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? ये कुलेन साइन देखने को मिलता है acute, acute haemorrhagic pancreatitis. Acute haemorrhagic pancreatitis में आपको कुलेन साइन देखने को मिलेगा, bluish discolouration of the abdomen and peri umbilical area आपको देखने को मिलता है। एक होता है टर्नर साइन। अगर यहाँ पे हम बात करें टर्नर साइन की, तो टर्नर साइन में क्या होगा? टर्नर साइन में grey blue colour, grey blue discolouration of the flank area. Flank area, ये ग्रे, ग्रे ब्लू डिस्कलरेशन अगर आपको फ्लैंक एरिया में देखने को मिल रहा है तो उसको हम बोलते हैं टर्नर साइन। अगर ये ब्लू डिस्कलरेशन आपको पेरीअम्बिलिकल एरिया या एब्डोमिनल एरिया में देखने को मिल रहा है तो उसको हम बोलते हैं कुलेन साइन। कुलेन साइन और टर्नर साइन दोनों ही एक्यूट हेमोरेजिक पैंक्रेटाइटिस के पेशेंट में देखे जाते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो इमेज आपको दिया हुआ है ये है pain scale, Wong Baker faces pain rating scale, यानी कि पेशेंट का फेस क्या है, कैसा है आपको दिख रहा है, उसके हिसाब से हम यहाँ पे पेशेंट को पेन का रेटिंग देते हैं। ठीक है, जीरो का मतलब हो गया नो पेन, टेन का मतलब है वर्स्ट पेन, जो पेशेंट फील, अ, अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा है इस तरह का पेन। और इसमें पेशेंट से पूछ करके हम बात करके पेशेंट के फेस का क्या रिएक्शन है उसके हिसाब से पेन की रेटिंग करते हैं, उसको हम बोलते हैं Wong Baker faces pain rating scale. इसमें टेन पॉइंट्स होते हैं और उस पॉइंट के हिसाब से हम इसको नंबरिंग दिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका, ये जो आपको इमेज दिखाई दे रहा है ये किस चीज़ का है ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पे हम बात करें तो ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये इमेज है infant, infant incubator, infant incubator. इसमें बेबी को लिटा देते हैं, ये बॉडी के टेम्परेचर, पेशेंट या इन्फेंट के बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए या बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे यूज़ करते हैं इन्फेंट इंक्यूबेटर को। पेशेंट को हाइपोथर्मिया या बेबी को हाइपोथर्मिया डेवलप नहीं हो सके इसके लिए, और उसको प्रॉपर टाइम मिल सके एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में, अ, वाइटल्स ऑर्गन्स डेवलप करने का। ठीक है, ये इन्फेंट इंक्यूबेटर है, बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये बेबी के वाइटल्स ऑर्गन्स को डेवलप करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट इमेज आपका, ये जो आपको इमेज दिख रहा है इसको हम बोलते हैं नेजल प्रोंग्स। नेजल प्रोंग्स इसको हम बोलते हैं। नेजल प्रोंग्स से हम एक से छः लीटर, एक से छः लीटर पर मिनट तक का ऑक्सीजन डिलीवर कर पाते हैं। ठीक है, ऑक्सीजन अगर कंसंट्रेशन की हम बात करें तो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन हम 24 से 44% तक का पेशेंट को डिलीवर कर पाएंगे। यहाँ पे यह है कि अगर एक लीटर पर मिनट आप पेशेंट को ऑक्सीजन दे रहे हैं तो उससे पेशेंट को 24% ऑक्सीजन कंसंट्रेशन मिलेगा।
टू लीटर पर मिनट अगर डिलीवर कर रहे हैं तो यहाँ से ट्वेंटी एट परसेंट देखने को मिलेगा। थ्री लीटर पर मिनट अगर आप पेशेंट को दे रहे हैं तो thirty two percent oxygen patient को डिलीवर हो पाएगी। फोर लीटर अगर आप दे रहे हैं तो यहाँ पे thirty six percent oxygen patient को डिलीवर हो पाएगी। फाइव लीटर पर मिनट पे अगर आप दे रहे हैं तो फोर्टी परसेंट दे पाएंगे और सिक्स लीटर पर मिनट अगर आप दे रहे हैं तो पेशेंट को forty four percent oxygen deliver हो पाएगी। ये एक से छः लीटर पर मिनट पे देता है। और अगर इससे ऑक्सीजन कंसंट्रेशन की बात करें तो हम ट्वेंटी फोर से फोर्टी फोर परसेंट तक का पेशेंट को ऑक्सीजन कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन डिलीवर कर पाते हैं। ठीक है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये इसको हम बोलते हैं पिस्टन। ये जो आपको दिख रही है ये पिस्टन है, ये इसके अंदर डाली हुई है। यहाँ पे चार होल होते हैं। ठीक है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं endometrial suction curette. Endometrial suction curette जो है इस, इसको हम बोलते हैं। इसका अगर डायमीटर की बात करें तो इसका डायमीटर तीन एम एम होता है। ये जो इसका डायमीटर होता है तीन एम एम। अगर इसके लेंथ की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर होती है। या इस पिस्टन के साथ में अगर इसकी लेंथ की हम बात करें तो ये होती है ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर। और अगर डायमीटर की बात करें तो ये होता है थ्री एम एम, यानी कि बहुत ही कम साइज़ का होता है। इसको, अ, पेशेंट के अंदर डालने के लिए यूट्राइन कैविटी में डालने से पहले आपको डायलेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं होती है। इसका डायमीटर बहुत कम होने जाने होने की वजह से ये आराम से डिलीवर या डा-, अंदर डाला जा सकता है। ठीक है, इसका यूज़ क्या है, जब हमें एंडोमेट्रियल बायोप्सी लेनी होती है, एंडोमेट्रियल बायोप्सी जब यहाँ पे पेशेंट का हम लेते हैं, या जो मेंस्ट्रुअल एक्सट्रैक्ट जो होते हैं, मेंस्ट्रुअल एक्सट्रैक्शन, यानी कि जब मेंस्ट्रुअल टाइम पे जो क्लोट्स जो निकलते हैं उसका अगर आपको एक्सट्रैक्शन करना है, या उस मेंस्ट्रुअल, अ, ब्लीडिंग के टाइम पे जो, अ, अंदर से जो ब्लीड हो रहे हैं, जो क्लो-, क्लोट्स आ रहे हैं बाहर, उसको अगर आपको एग्जामिन करना है तो उसके लिए हम इस कैथेटर का यूज़ करते हैं। यहाँ पे, अ, जो है वो होल्स होते हैं, उससे इसको अंदर जब डालेंगे तो एंडोमेट्रियल बायोप्सी या एंडोमेट्रियल लेयर या मेंस्ट्रुअल एक्सट्रैक्शन जो है वो इसके अंदर चले आते हैं, और इसको हम फिर, अ, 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 लैब में या लेप्रोस्कोपी, ये सॉरी लैब में जब इसका इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो फिर, अ, जो एंडोमेट्रियल बायोप्सी आपने जो ली है उसका हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन करने के लिए ये यूज़ में किया जाता है। इसके अंदर होल होते हैं टिप वाली साइड में, ये एक स्मूथ होता है, सॉफ्ट होता है और फ्लेक्सिबल होता है, फ्लेक्सिबल होता है, सॉफ्ट होता है, स्मूथ होता है, ताकि और जो अंदर है उसकी इसकी वजह से अंदर कोई ट्रॉमा पेशेंट को नहीं हो। एट्रोमेटिक प्रोसीजर करने के लिए होता है और इस प्रोसीजर को लगभग आप एक मिनट में, एक ही मिनट में इसका प्रोसीजर जो है कंप्लीट किया जा सकता है। तो ये जो डिवाइस है आपकी ये होती है endometrial suction curette. Next image आपका है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये इमेज है, ये फीटल डॉपलर का इमेज है। इसको आप मदर के यूट्रस पे, यूट्राइन लेयर पे या यूट्राइन कैविटी पे या यूट्रस पे प्लेस करते हैं और वहाँ से आपको बेबी का, अ, फीटल हार्ट साउंड है जो यहाँ पे से मेजर कर पाएंगे। तो फीटल डॉपलर की हेल्प से अगर हम बात करें तो आठ वीक पे फीटल हार्ट साउंड को सुना जा सकता है फीटल डॉपलर की हेल्प से, इसकी हेल्प से। ठीक है, एक होता है पिनार्ड स्टेथोस्कोप।
या पिनार्ड स्टेथोस्कोप जो होता है उसकी वजह, उसके आप, उससे आप पेशेंट या गेस्टेशनल पीरियड जो है वो ट्वेंटी वीक जब होगा तब आप फीटल हार्ट साउंड को सुन पाएंगे। आप समझिए फीटल डॉपलर से आप एट वीक पे काउंट कर सकते हैं या फीटल हार्ट रेट को साउंड साउंड को सुन सकते हैं, और पिनार्ड से, पिनार्ड स्टेथोस्कोप से ट्वेंटी वीक पे आप साउंड को सुन सकते हैं। अगर ट्वेंटी वीक पे ही अगर हम बात करें तो जो फीटल पार्ट्स जो होते हैं या बेबी के जो पार्ट्स होते हैं, फीटस के जो पार्ट्स होते हैं, उसको आप पालपेट कर सकते हैं ट्वेंटी वीक पे। ट्वेंटी वीक पे ही आप बेबी के जो फीटल पार्ट्स जो होते हैं उनको पालपेट कर सकते हैं। ये एक ट्वेंटी वीक से ही रिलेटेड है इसलिए हमने बताया। और ट्वेंटी वीक पे ही आप एक्सटर्नल बैलोटमेंट, एक्सटर्नल बैलोटमेंट जो है वो भी आप ट्वेंटी वीक पे ही करते हैं। तो ट्वेंटी वीक पे आप पिनार्ड से सुन सकते हैं, ट्वेंटी वीक पे ही आप जो फीटल पार्ट्स हैं उनको पालपेट कर सकते हैं, और ट्वेंटी वीक पे ही आप एक्सटर्नल बैलोटमेंट को फील कर सकते हैं। ये सब था ट्वेंटी वीक्स यहाँ पे हमने डिस्कस किया, उससे रिलेटेड ये जो थी बात है ट्वेंटी वीक्स में हम और क्या क्या कर सकते हैं वो बताया कि पिनार्ड स्टेथोस्कोप से आप फीटल हार्ट साउंड को ट्वेंटी वीक्स पे सुन सकते हैं, ट्वेंटी वीक्स पे ही आप एक्सटर्नल बैलोटमेंट कर सकते हैं, और ट्वेंटी वीक्स पे ही आप फीटल के पार्ट्स को पालपेट कर सकते हैं। अब फीटल डॉपलर की हेल्प से आप आठ वीक पे पेशेंट का या बेबी का फीटल हार्ट साउंड जो है उसको सुन सकते हैं। और आठ वीक ऑर्गेनोजेनेसिस जो होता है, ऑर्गेनोजेनेसिस जो होता है ये भी आठ वीक पे ही कंप्लीट हो जाता है। ऑर्गेनोजेनेसिस जो है वो भी आठ वीक पे कंप्लीट हो जाता है। ये आठ वीक से रिलेटेड जो कुछ पॉइंट है वो बात कर रहे हैं हम। आठ वीक पे ऑर्गेनोजेनेसिस जो है वो कंप्लीट हो जाता है, और आठ वीक पे ही, एट वीक पे या आठ वीक पे ह्यूमन एम्ब्रियो को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। यानी कि एम्ब्रियो को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये ह्यूमन का एम्ब्रियो है या किसी दूसरे स्पीसीज का या दूसरे एनिमल का एम्ब्रियो है, ये आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं आठ वीक पे ही। और अगर हम बात करें सेक्स डिटर्मिनेशन की, तो सेक्स डिटर्मिनेशन वो आप बारह वीक या बारह वीक के बाद में आप सेक्स डिटर्मिनेशन कर सकते हैं। ये थे वीक से रिलेटेड कुछ बातें थी जो हमने आपको बताई। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये देखिए आईज़ है यहाँ पे पेशेंट की, और आईज़, दोनों आईज़ के अंदर में या आईज़ के अराउंड आपको डार्क, और ये डार्क हो गया और ये पर्पल, पर्पल और डार्क, पर्पल और डार्क कलर के रेसेज या कलरेशन आपको देखने को मिल रहा है, ब्रूजेज आपको देखने को मिल रहा है अंडर द आईज, डार्क और पर्पल कलर का, तो उसको हम बोलते हैं रेकोन्स साइन या रेकोन्स आई। आईज के नीचे देखने को मिलता है इसलिए हम इसको बोलते हैं रेकोन्स आई या रेकोन्स साइन भी इसको हम बोलते हैं। ये एक सीरियस कंडीशन है, कहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये? जब पेशेंट का बेसिलार, बेसिलार स्कल फ्रैक्चर, यानी कि स्कल के बेस का फ्रैक्चर हो या फिर, या फिर ब्रेन इंजरी हो, ब्रेन इंजरी और बेसिलार स्कल फ्रैक्चर जब होगा तो वहाँ पे इस तरह के सिम्टम्स पेशेंट में देखने को मिलेंगे और इसको हम बोलते हैं रेकॉन आई या रेकॉन साइन। ठीक है, दोनों आईज के नीचे पर्पल और ब्लू कलर के रेसेज या ब्रूजेज आपको देखने को मिल रहे हैं, तो इसको हम बोलते हैं Racon sign, basilar skull fracture में या ब्रेन इंजरी में देखने को मिलता है। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो मशीन आपको दिख रही है इसको हम बोलते हैं एनेस्थीसिया मशीन, एनेस्थीसिया सिस्टम या एनेस्थीसिया मशीन या ड्रैगर। ये ड्रैगर कंपनी का आता है इसलिए हम इसको ड्रैगर भी बोल देते हैं। तो ये एनेस्थीसिया मशीन या एनेस्थीसिया ड्रैगर या एनेस्थीसिया सिस्टम इसको बोलते हैं। ये एक तरह का वेंटिलेटर होता है, इसके साथ में और भी कनेक्शन होते हैं और ये पेशेंट को जो इसका वेंटी सर्किट जो रहता है उसकी हेल्प से आप इसको ईटी ट्यूब से कनेक्ट करते हैं और पेशेंट को जो वेंटिलेशन जब दिया जाता है या सर्जरी के टाइम पे जब आप पेशेंट को जनरल एनेस्थीसिया देते हैं तो ये काम में लिया जाता है। इसमें इससे रिलेटेड को जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं वो पूछा गया है तो ये इमेज क्या है। एक जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये येलो कलर का, येलो कलर का एक बॉक्स दिख रहा है और एक यहाँ पे होता है ब्लू कलर का बॉक्स। तो क्वेश्चन पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि ब्लू कलर का बॉक्स किस लिए होता है, इसमें क्या काम होता है, और येलो कलर का ये जो बॉक्स है इसका क्या काम होता है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। देखिए यहाँ पे जो येलो कलर का जो बॉक्स है, ये जो आपको दिख रहा होगा येलो बॉक्स, ये येलो बॉक्स जो है ये इसमें क्या भरा रहता है, सेवो, सेवोफ्लोरेंस। येलो बॉक्स में सेवोफ्लोरेंस होता है। ब्लू बॉक्स की अगर हम बात कर रहे हैं, ये जो ब्लू बॉक्स आपको दिख रहा है यहाँ पे, ब्लू बॉक्स में डैश फ्लोरेंस रहता है, डैश फ्लोरेंस रहता है और कई जो होते हैं उनमें पर्पल कलर का भी होता है। अगर पर्पल कलर का बॉक्स जो है वहाँ पे पर्पल कलर वाले में आइसो फ्लोरेंस रहेगा, पर्पल कलर वाले में आइसो फ्लोरेंस रहेगा। रेड कलर का अगर बॉक्स है तो रेड कलर वाले में हेलोथिन, रेड कलर वाले में हेलोथिन रहता है। और अगर ऑरेंज कलर का है, ऑरेंज कलर का अगर बॉक्स है तो ऑरेंज कलर वाले बॉक्स में एन फ्लोरेंस रहता है, एन फ्लोरेंस। अगर बॉक्स येलो कलर वाला है तो येलो कलर वाले में सेवोफ्लोरेंस, ब्लू वाले में डैश फ्लोरेंस, पर्पल वाले में आइसोफ्लोरेंस, रेड वाले में हेलोथेन और ऑरेंज वाले में एन फ्लोरेंस। ये जो सब है सेवोफ्लोरेंस, डेसफ्लोरेंस, आइसोफ्लोरेंस, हेलोथेलेरेंस और एन फ्लोरेंस, ये जो सब है ये वोलेटाइल एनेस्थेटिक एजेंट होते हैं। वोलेटाइल, वोलेटाइल एनेस्थेटिक एजेंट, ये वोलेटाइल, वोलेटाइल एनेस्थेटिक एजेंट होते हैं। ये पेशेंट को जब हम जनरल एनेस्थीसिया की जो मेडिकेशंस देते हैं उनके साथ साथ में जैसे बुपिविकेन है और जो हमारे मसल रिलैक्सेंट्स जो दिए जाते हैं, इसके अलावा जो हम वोलेटाइल एनेस्थेटिक एजेंट्स जो पेशेंट को डिलीवर करते हैं वो ये सब है, सेवोफ्लोरेंस, डेसफ्लोरेंस, आइसो हेलोथेलेरेंस और एनफ्लोरेंस। ये पेशेंट के जनरल एनेस्थीसिया देने के टाइम पे यूज़ किए जाते हैं ताकि पेशेंट को और जो सर्जरी का जो ड्यूरेशन है उस टाइम पेशेंट को और केमिकल्स या और मेडिसिन नहीं देके इन्हीं गैसेस की या इन्हीं वोलेटाइल एनेस्थेटिक की हेल्प से सर्जरी के ड्यूरेशन को जब तक आप पेशेंट को इंड्यूस करना है तब तक इंड्यूस किया जा सके। ठीक है, ये इनमें से अगर सबसे पोटेंट वोलेटाइल एनेस्थेटिक की बात करें, सबसे पोटेंट वोलेटाइल एनेस्थेटिक जो हमारा है वो आइसोफ्लोरेंस है।
Most, most potent volatile anaesthetic agent जो है वो हमारा आइसोफ्लोरेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये मशीन किस चीज़ का है, आपको पता है एनेस्थीसिया सिस्टम है, और इसमें जो बॉक्स होते हैं उन, उसके बारे में पूछा जा सकता है। इसके पीछे जो है तीन ऑक्सीजन सिलेंडर भी लगते हैं, एक ऑक्सीजन सिलेंडर लगता है, एक नाइट्रस ऑक्साइड वाला सिलेंडर भी लगता है, वो ए टाइप वाले या जो छोटे सिलेंडर होते हैं उनको कनेक्ट किया जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो ये बॉक्स के रिगार्डिंग थे कि येलो, येलो कलर वाले में कौन सा एनेस्थेटिक एजेंट रहता है, ब्लू वाले में कौन सा रहता है, पर्पल में कौन सा रहता है, रेड में कौन सा और ऑरेंज में कौन सा, ये सब हमने यहाँ पे आपको बता दिया है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट जो इमेज आपको दिख रहा है ये एक आइसक्रीम स्ट्रिप की तरह है, आपको दिख रहा होगा। तो इनको हम बोलते हैं disposable, disposable tongue, disposable tongue depressor. ये टंग को डिप्रेस करने के लिए आते हैं, डिस्पोजेबल होते हैं, एक यूज करने के बाद में आप फेंक सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे मेटल के जो आते हैं उसको मेटालिक टंग डिप्रेसर बोलते हैं, स्टील मटेरियल, स्टील मेटल का होता है, उनको आप ऑटोक्लेव वगैरह के भी या इंस्ट्रूमेंट को स्टरलाइज करके यूज, वापस से यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। इनका यूज हम कब करते हैं, जब आपको पोस्टीरियर फेरिंग्स, पोस्टीरियर फेरिंग्स या जो आपका थ्रोट कैविटी है या जो थ्रोट है उसका एग्जामिन आपको जब करना है तब हम इसका यूज़ करते हैं। या जब आपको गैग रिफ्लेक्स को पता करना है कि पेशेंट में गैग रिफ्लेक्स है या नहीं, तो उसको जब आपको पता करना है तो इनका हम यूज करते हैं, इसको हम बोलते हैं disposable tongue depressor. Next image आपका है, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये हमारा ग्लूकोमीटर है, to assess the blood glucose level of a patient. किसी भी पेशेंट का ब्लड ग्लूकोज लेवल मॉनिटर करने के लिए आपको ग्लूकोमीटर का यूज़ करते हैं। ये जो है सभी अलग अलग कंपनी के आते हैं और उसके साथ में यहाँ पे एक स्ट्रिप आता है, स्ट्रिप में यहाँ पे आप ब्लड पेशेंट के ड्रॉप, ब्लड ड्रॉप को डालते हैं और इसको वापस से स्ट्रिप के साथ में इसमें कनेक्ट कर देते हैं। तो जब कनेक्ट करने के बाद में फिर ये यहाँ पे पेशेंट के ब्लड शुगर की रीडिंग को दिखाता है, वो आप पेशेंट के क्लिनिकल चार्ट में नोट करते हैं। इसको हम बोलते हैं ग्लूकोमीटर। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये प्रोक्टोस्कोप है। प्रोक्टोस्कोप पेशेंट के रेक्टल एग्जामिनेशन के लिए यूज़ में लिया जाता है। जब आप कोई रेक्टम से रिलेटेड रेक्टल सर्जरी जब करते हैं तो वहाँ पे विजुलाइज करने के लिए प्रोक्टोस्कोप को आप यूज़ करते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं स्पायरोमेट्री, या स्पायरोमीटर इसको हम बोलते हैं। स्पायरोमीटर में ये जो है ये पेशेंट के, ये एक ट्यूब है जिसका एंड जो है वो दूसरी साइड में यहाँ पे दिख नहीं रहा आपको क्लियर। इस को पेशेंट के माउथ से कनेक्ट करते हैं, पेशेंट को ब्लो करने के लिए बोलते हैं। पेशेंट जब ब्लो करेगा तो ये जो बॉल्स होते हैं ये तीनों बॉल्स ऊपर की तरफ उठेंगे। ये पेशेंट के लंग्स को एक्सपांड करने की, लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए पेशेंट में यूज़ करते हैं। ऐसे पेशेंट के लिए हम यूज़ करते हैं जिन पेशेंट को लंबे समय तक बेड पे रहना पड़ता है, ताकि उनके जो लंग्स को कंजेशन नहीं हो, एटेलेक्टेसिस की कंडीशन डेवलप नहीं हो सके, उनके प्रॉपर लंग्स में जो एयर एक्सचेंज है वो प्रॉपर बना रहे, उसके लिए हम इस पेशेंट, कई पेशेंटों को ये एडवाइस किया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं laparoscopic ring applicator, laparoscopy ring applicator, या इसको हम बोलते हैं फैलोप रिंग, Fallop ring, Fallop ring या लेप्रोस्कोपिक रिंग एप्लीकेटर भी इसको हम बोलते हैं। ये जो ट्यूबल या ट्यूबल रिंग भी बोलते हैं, ट्यूबल रिंग एप्लीकेटर। इसके तीन नाम हो गए, लेप्रोस्कोपिक रिंग एप्लीकेटर, फैलोप रिंग या ट्यूबल रिंग एप्लीकेटर। ये जो हमारी फैलोपियन ट्यूब्स जो होती है, फैलोपियन ट्यूब जो पेशेंट की होती है या किसी पर्सन की जो फैलोपियन ट्यूब होती है, उस पर रिंग अप्लाई करने के लिए इसका हम यूज करते हैं फैलोपियन रिंग एप्लीकेटर का, इसलिए इसको हम बोल रहे हैं फैलोप रिंग। ठीक है, मान लीजिए ये कोई भी पेशेंट है जिसका ये, ये कोई पेशेंट है आपके पास में है, ये इसका यूट्रस का इमेज मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है, और ये पेशेंट की फैलोपियन ट्यूब है राइट और लेफ्ट। अब जब पेशेंट का ट्यूबल लाइगेशन जब किया जाता है, ट्यूबल लाइगेशन, ट्यूबल लाइगेशन जब करते हैं तो इस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं लेप्रोस्कोपिक रिंग एप्लीकेटर का। अब ट्यूबल लाइगेशन में क्या करते हैं कि ये जो पेशेंट का फैलोपियन ट्यूब है इसको आप यहाँ से उठाएंगे, उठा करके इस तरह से कॉन शेप में बनाएंगे और जो एक रिंग होता है सिलिकॉन का उसको इस पर प्लेस कर देंगे। तो जो रिंग है वो रिंग क्या करेगा, जो फैलोपियन ट्यूब्स जो वापस आपने उठाया है वहाँ पे रिंग आपने अप्लाई कर दिया है, तो मान लीजिए ऐसे यहाँ से उठाया और इस अगर मैं इसमें रिंग अप्लाई कर दूँ, ये रेड कलर का मान लीजिए आपने रिंग अप्लाई कर दिया है और ये जो फैलोपियन ट्यूब्स के ऑक्लूड कर देगा। मान लीजिए ये फैलोपियन ट्यूब था, यहाँ पे आपने रिंग अप्लाई कर दिया है रेड कलर का। अब ये क्या कर रहा है आपका कि जो ट्यूबल लाइगेशन, ट्यूब को ब्लॉक कर दिया है इसने, तो दोनों ही तरफ से ये किया जा सकता है और दोनों तरफ में आप ट्यूबल लाइगेशन कर देंगे तो क्या होगा कि पेशेंट का जो ओवम है वो ओवम वापस से आपके यूट्राइन कैविटी की तरफ नहीं आ पाएगा या ट्यूब्स में एम्पुला वाले पार्ट में नहीं आएगा, और एम्पुला वाले पार्ट में नहीं आएगा तो जो स्पर्म जो है वो ओवम से नहीं मिल पाएगा, स्पर्म ओवम से नहीं मिल पाएगा, यानी कि फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। तो जब किसी पेशेंट को जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस के रूप में भी या कॉन्ट्रासेप्टिव के रूप में भी इस प्रोसीजर को किया जाता है, लेप्रोस्कोपिक रिंग एप्लीकेटर आप इसको बोलते हैं। इसकी हेल्प से एक जो ट्यूबल लाइक ट्यूब्स जो होती है फैलोपियन ट्यूब्स, उसमें एक रिंग को लगाया जाता है। वो रिंग जो है वो सिलिकॉन की रिंग होती है, इसलिए इसको जो फैलोपियन ट्यूब्स पे लगाया जाता है इसलिए इसको हम फैलोप रिंग बोलते हैं। ट्यूबल रिंग प्रोसीजर है या ट्यूबल रिंग एप्लीकेटर भी इसको बोलते हैं। ट्यूबल लाइगेशन के काम में आता है, लेप्रोस्कोपिक रिंग एप्लीकेटर भी हम इसको बोलते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं फोरोप्टर, फोरोप्टर या रिफ्रैक्टर, फोरोप्टर या रिफ्रैक्टर इसको हम बोलते हैं। ये आई स्टडी के लिए यूज़ में किया जाता है या ऑप्थेल्मिक टेस्टिंग या आई टेस्टिंग का एक डिवाइस है, इसको फोरोप्टर या रिफ्रैक्टर आपको बोलते हैं। ये आई एग्जामिनेशन में यूज़ किया जाता है। इसका मेन काम क्या है, जब किसी पेशेंट का आप आई टेस्टिंग करते हैं तो उसके रिफ्रैक्टिव एरर, रिफ्रैक्टिव एरर को आइडेंटिफाई करने के लिए और उसको आई ग्लास का डिटरमाइन करने के लिए या आई ग्लास के डिटरमाइन करने के लिए, रिफ्रैक्टिव एरर को आइडेंटिफाई करने के लिए इस फोराप्टर या रिफ्रैक्टर का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे जो डॉक्टर होता है आपका वो अपनी आईज़ को प्लेस करता है और ये अलग-अलग तरह के लेंस यहाँ पे लगे रहते हैं। इन चारों में जो लेंस रहते हैं उससे कौन से तरह का पेशेंट को लेंस आप प्रोवाइड करा सकते हैं या किस तरह का रिफ्रैक्टिव एरर है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए इस फोराप्टर या रिफ्रैक्टर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट इमेज आप नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये एक तरह का ट्रॉली जैसा दिख रहा होगा आपको। ये जो इमेज दिख रहा है यहाँ पे व्हील्स लगे हुए हैं दोनों साइडों में, ये स्टैंड है इस तरह से है और ये एक स्ट्रक्चर आपका बना हुआ है नेट शेप का, ये इसमें जाली लगी हुई है, नीचे एक फ्लैट सरफेस है। इसको हम बोलते हैं क्रिब्स या क्रिब्स या बेबीज बेड, बच्चे का बेड या क्रिब्स इसको हम बोलते हैं, या कई जगह इसको क्रेडल भी बोलते हैं, लेकिन क्रेडल जो वर्ड है इसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। क्रिब्स या बेबीज बेड इसको हम बोलते हैं। ये छोटे बच्चों के लिए बेड का काम करता है। इसमें छोटे बच्चों को आप रख सकते हैं, लेटा सकते हैं, वो इसमें सो सकता है ताकि उसको गिरने के चांसेस नहीं रहे, इसलिए ये दोनों साइड से इतना ऊंचा रहता है। व्हील्स वाला होता है, अब पेशेंट को ईजिली कैरी करने के लिए भी या बेबी को ईजिली कैरी करने के लिए भी ये काम में आता है। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं लाइनेक्स बैंड। लाइनेक्स बैंड जो है ये लाइनेक्स बैंड सर्जरी में काम में लिया जाता है। लाइनेक्स बैंड जो है सर्जरी है ये किस में की जाती है? गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जहाँ पे गैस्ट्रिक के कंटेंट पेशेंट के वापस से रिफ्लेक्स होकर करके लोअर इसोफेगस में या इसोफेगल एरिया में आते हैं, वहाँ पे GERD को जहाँ पे मेडिसिन से ट्रीट नहीं की जा सकती है या ऐसे पेशेंट जिनको परमानेंटली आपको प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स पे रखना पड़ता है, उनके लिए ये लाइनेक्स सर्जरी प्रेफर की जाती है गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज वाले पेशेंट में। ये जो है इमेज आपको दिख रही है, ये, ये जो रिंग शेप आपको दिख रहा है, ये इसको हम बोलते हैं बैंड। ये बैंड जो है ये मैग्नेटिक टाइटेनियम बैंड होता है, मैग्नेटिक टाइटेनियम बैंड। इसको आप पेशेंट मान लीजिए ये पेशेंट का ओरल कैविटी है और ये इसोफेगस है और यहाँ पे आपका गैस्ट्रिक या स्टोमक है, तो पेशेंट के लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर के पास में या लोअर इसोफेजियल एरिया में इस बैंड को लगाया जाता है। सर्जरी के साथ में सर्जरी करके इसको यहाँ पे लगा देते हैं। तो ये जो बैंड है ये कंप्रेस करके रखता है लोअर इसोफेगस एंड को, ताकि जो गैस्ट्रिक के कंटेंट है वो वापस से रिफ्लेक्स होकर के इसोफेगस में नहीं आ पाए। लेकिन ये इस तरह से लगाया जाता है या इस तरह से लूज कनेक्ट किया जाता है कि ताकि जो पेशेंट जब स्वेलो करता है, जो स्वेलोइंग के टाइम पे जो स्वेलो वाला जो फोर्स है उसकी वजह से जो इसोफेगस से जो फूड वापस से स्टोमक की तरफ आ रहा है उसको ये स्वेलोइंग फोर्स से अलाउ कर सकता है। यानी कि इसका मेन काम ये होगा कि स्वेलो फोर्स से फूड को स्टोमक के अंदर तो आने देता है, लेकिन स्टोमक से फूड को या गैस्ट्रिक कंटेंट को वापस से इसोफेगस में नहीं जाने देता है। इसको हम बोलते हैं लाइनेक्स बैंड। ये मैग्नेटिक टाइटेनियम बैंड होता है, GERD वाली सर्जरी में ये यूज किया जाता है। ठीक है, जिन पेशेंट को कंट्रोल नहीं कर सकते, GERD को आप प्रोटॉन पंप इनहिबिटर या मेडिसिन से ट्रीट नहीं किया जा सकता, उसके लिए ये, ये लेप्रोस्कोपी जनरल एनेस्थीसिया के अंडर में करके प्लेस किया जाता है। इसके अगर आप कॉम्प्लिकेशन या साइड इफेक्ट की बात करें तो कॉम्प्लिकेशन या साइड इफेक्ट के रूप में आपको यहाँ पे स्वेलिंग डिफ़िकल्टी पेशेंट में देखने को मिल सकती है। पेशेंट में स्वेलिंग स्वेलोविंग डिफ़िकल्टी जो है वो देखने को मिलेगी, यानी कि पेशेंट को निगलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अगर पेशेंट का जो स्वेलोविंग फोर्स जो है वो ज़्यादा है तो जो भी कुछ खा रहा है वो डायरेक्टली इसको पास करके स्टोमक में चला जाएगा, लेकिन गैस्ट्रिक कंटेंट को ये वापस से इसोफेगस की तरफ नहीं आने देता। इसको लाइनक्स बैंड बोलते हैं। जनरल सर्जरी है, एक मेजर सर्जरी के रूप में ये प्रयोग में किया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है, ये जो इमेज है ये एक स्कोप है। यहाँ पे एक लेंस और स्कोप कनेक्टेड रहता है। यहाँ पे इसको आप बोल रहे हैं एंडोस्कोप। ये किसी भी बॉडी ऑर्गन और बॉडी कैविटी को एग्जामिन करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। ये मेनली जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो रहता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, उसको विजुअलाइज करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। इसको आप केबल के थ्रू लेप्रोस्कोप से कनेक्ट कर देते हैं, तो आप इस लेंस के थ्रू जो भी आप देख पा रहे हैं वो केबल के थ्रू जो लेप्रोस्कोप को जो जा रहा है वो लेप्रोस्कोप की जो मॉनिटर डिवाइस है या जो एलईडी है उस पर आपको डिस्प्ले होगा और आप यहाँ पे मेजर कर पाएंगे या विजुअलाइज कर पाएंगे कि पेशेंट के डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में या जो होल बॉडी ऑर्गन जो है या होलो जो कैविटी है उसके अंदर आपको पेशेंट को क्या दिखाई दे रहा है, आपको अल्सर दिख रहा है या इरोजन दिख रहा है या परफोरेशन दिख रहा है, क्या आपको दिखाई दे रहा है, उसको एग्जामिन करने के लिए आप इस एंडोस्कोप का यूज करते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये फेनेस्ट्रेटेड इसके ऑर्गन ये ब्लेड्स हैं और ये आपस में आगे चल के इस तरह से कंटिन्यू रहते हैं, यहाँ पे क्लोज है। तो ये इसको हम बोलते हैं अल्ट्रासोनिक स्कैल्पल। अल्ट्रासोनिक स्कैल्पल ये अलग अलग कंपनी का आता है, हार्मोनिक कंपनी का भी आता है, तो इसको हम एक बोलते हैं हार्मोनिक। ये जैसे हमारा कोटरी होता है, कोटरी मशीन होता है, उसके एक केबल कनेक्ट रहती है और फिर कोटरी से कनेक्ट रहता है। इसी तरह से हार्मोनिक मशीन होती है, वो एक केबल के थ्रू इस हार्मोनिक डिवाइस से कनेक्टेड रहता है। इसको हम बोलते हैं हार्मोनिक या अल्ट्रासोनिक स्कैल्पल। ये कोटरी का एक एडवांस वर्जन है। जिस तरह से कोटरी से हम कट और कोटराइज या ब्लीडिंग को रोकने के लिए और कट करने के लिए यूज़ करते हैं, उसी तरह से इसको एक ही टाइम पे साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली यानी कि एक साथ में कट एंड कोटराइज, कट करने के लिए और एक साथ, एक साथ में ही कट और ब्लीडिंग, कटिंग भी करेगा और ब्लीडिंग को भी रोकेगा एक साथ में। इसको हम बोलते हैं अल्ट्रासोनिक स्कैल्पल या हार्मोनिक। नेक्स्ट, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये पेशेंट का कान है। इस कान के पीछे आपको ब्रूइजिंग, रेड कलर का ब्रूइजिंग आपको देखने को मिल रहा है। इसको हम बोलते हैं बैटल साइन या बैटल साइन या बैटल्स साइन। बैटल साइन इसलिए हम इसको बोलते हैं क्योंकि doctor William Henry Battle, doctor William Henry Battle ने एटीन डबल जीरो, एटीन हंड्रेड्स में इसके बारे में बताया था। इनके नाम से ही ये बैटल साइन है। ये रेट्रो ऑरिकुलर, रेट्रो ऑरिकुलर यानी कि कान के पीछे, रेट्रो पीछे, ऑरिकुलर कान के पीछे, रेट्रो ऑरिकुलर या मास्टोइड प्रोसेस, मास्टोइड प्रोसेस जो रहता है, ये मास्टोइड प्रोसेस है वहाँ पे, या रेट्रो ऑरिकुलर में जो ब्रूइजिंग, ब्रूइजिंग या इकाइमोसिस, ब्रूइजिंग और इकाइमोसिस देखने को अगर आपको मिलता है तो उसको हम बोलते हैं बैटल्स आई, यानी कि इस तरह से ब्लीडिंग जैसा या ब्रूइजिंग और जो इकाइमोसिस आपको कान के पीछे या रेट्रो ऑरिकुलर या मास्टोइड प्रोसेस पे आपको देखने को मिलता है तो उसको हम बोलते हैं बैटल साइन। बैटल साइन जो है ये अगर आपका स्कल का जो बॉटम है, skull bottom fracture, skull bottom fracture है या स्कल बॉटम फ्रैक्चर है या आपका हेड इंजरी है तो वहाँ पे देखने को मिलता है। हेड इंजरी में या स्कल बॉटम फ्रैक्चर है वहाँ पे रैकॉन्स ये सॉरी बैटल्स साइन देखने को मिलता है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा है ये एक ट्यूब शेप है जिसमें मार्किंग किया हुआ है वन टू थ्री टू और ऐसे फिफ्टीन तक इसका मार्किंग रहता है, फिफ्टीन तक। ये एम एल में मार्किंग है, यानी कि इसकी कैपेसिटी है जो वो फिफ्टीन एम एल की कैपेसिटी होती है। इसको हम बोलते हैं फाल्कन ट्यूब। ये फाल्कन ट्यूब जो ब्लड को डाल के या किसी भी चीज़ को डाल के जब हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो उसके लिए यूज़ में लिया जाता है। सेंट्रीफ्यूज करने के लिए ये यूज़ में लिया जाता है। ये प्लास्टिक का होता है, फाल्कन ट्यूब इसको बोलते हैं। इसकी कैपेसिटी फिफ्टीन एम एल होती है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये क्वेश्चन जो है ये एग्जाम में पूछा हुआ है, या ये इमेज जो है ये एम्स में पूछा हुआ है। ये जो डिवाइस आपको दिख रही है या जो इमेज आपको दिख रही है ये क्या है, इसको हम बोलते हैं लैरिंजियल मास्क एयरवे या L M A, laryngeal mask airway. Laryngeal mask airway ये जो है ये एक सुप्राग्लोटिक, सुप्राग्लोटिक डिवाइस है, supraglottic airway device, supraglottic airway device. यह आपके जो सुप्राग्लोटिक वाले एरिया में लगाई जाती है। कब लगाते हैं? जब आपको एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन कंपलसरी नहीं है या नेसेसरी नहीं है और उस टाइम एयरवे को ओपन करने के लिए या एयरवे को मेंटेन करने के लिए इसको लगाया जाता है, या कोई भी एनेस्थीसिया आपको ऐसा देना जो शॉर्ट टाइम के लिए देना है, बिल्कुल शॉर्ट टाइम के लिए देना है, तो उस टाइम पे आप एंडोट्रेकियल ट्यूब इंट्यूबेशन नहीं करते हैं पेशेंट में, तो और इस लेरिंजियल मास्क एयरवे को लगा करके ही एनेस्थीसिया देते हैं और शॉर्ट टाइम के लिए देना है, ओपन एयरवे मेंटेन करने के लिए इसको लगाया जाता है, लेरिंजियल मास्क एयरवे इसको हम बोलते हैं। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। नेक्स्ट इमेज आप, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा है कि ये इमेज क्या है। देखिए ये आपका एक यूट्रस कैविटी है या यूट्राइन कैविटी है, ये एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम ये आपका लेयर हो गया है, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है एक्रिटा, इनक्रिटा और परक्रिटा, ये क्या है? देखिए जो हमारा प्लेसेंटा जो होता है उसकी बेसल प्लेट और कोरियोनिक प्लेट होती है, बेसल प्लेट होती है और एक कोरियोनिक प्लेट, जहाँ पे ये दोनों मिलती है उसको हम बोलते हैं निटाबुक लेयर या न्यूटाबुक मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। लेकिन जब ये न्यूटाबुक मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है तो ये बेसल प्लेट और ये जो कोरियोनिक प्लेट होती है ये एंडोमेट्रियम के अंदर इन्वेड कर जाती है। जब ये इन्वेड करती है प्लेसेंटा एक्रिटा का मतलब होता है टुवर्ड मायोमेट्रियम, टुवार्ड मायोमेट्रियम, यानी कि मायोमेट्रियम की तरफ ये इन्वेड कर गई है, तो उसको हम बोलते हैं एक्रीटा। देखिए ये मायोमेट्रियम की तरफ जाए, ये तो हो गया आपका एंडोमेट्रियम, बीच वाली लेयर होगी मायोमेट्रियम और लास्ट होगी पेरीमेट्रियम। तो ये बीच वाली लेयर तक, यानी कि बीच वाली लेयर की तरफ आ रही है एक्रीटा। और इनक्रीटा का मतलब होता है इनसाइड मायोमेट्रियम। देखिए इसने थोड़ा ज़्यादा एरिया लिया हुआ है, ये मायोमेट्रियम के अंदर तक पहुंच गई है, इसको हम बोलते हैं इनक्रीटा। इनक्रीटा मतलब इनसाइड मायोमेट्रियम। और परक्रीटा, परक्रीटा का मतलब होता है crosses the myometrium, crosses myometrium. देखिए इसने मायोमेट्रियम को भी क्रॉस कर दिया है, बाहर की तरफ निकल गई है, इसको हम बोलते हैं परक्रीटा। और जो इनसाइड मायोमेट्रियम है उसको हम बोलते हैं इनक्रीटा, और जो मायोमेट्रियम की तरफ जा रही है उसको हम बोलते हैं एक्रीटा। ठीक है, नेक्स्ट इमेज आपका, ये इमेज आपको दिख रहा होगा, ये आपके पास में एक एंडोट्रैकियल ट्यूब है, ये इसका बैलून है, ये कनेक्टेड है, यहाँ पे एक पायलट बैलून होता है और उसका जो एक पार्ट है वो इस मीटर से कनेक्टेड है, इसको हम बोलते हैं मैनोमीटर। ये मैनोमीटर क्या काम करता है, ये मैनोमीटर एंडोट्रैकियल ट्यूब के जो कफ है या ये जो बैलून आपको फूला हुआ दिख रहा है, इसका प्रेशर मेजर करने का काम करता है, इसको हम बोलते हैं ET tube cuff pressure manometer. Next image आपका, नेक्स्ट इमेज आपको जो दिख रहा होगा कि एक ऐसे एक पेशेंट है, वो अपने थ्रोट को पकड़ रहा है और एक पेशेंट है पीछे से यहाँ पे अम्बिलिकस और ये यहाँ से पकड़ के इसको प्रेस कर रहा है, तो इसको हम बोल रहे हैं हेमलिच मैन्यूअर, हेमलिच मैन्यूअर या एब्डोमिनल वाले एरिया में कर रहा है तो इसको हम बोलते हैं एब्डोमिनल थ्रस्ट, हेमलिच मैन्यूअर या एब्डोमिनल थ्रस्ट इसको हम बोलते हैं। ये कब किया जाता है, जब पेशेंट कोई भी या कोई भी कैंडिडेट जो फॉरेन बॉडी को एस्पायरेट कर जाता है तो उस टाइम इसको हम जो फॉरेन बॉडी को निकालने के लिए जो मैन्यूअर जो करते हैं, खुद से करते हैं, उसको हम बोल रहे हैं हेमलिच मैन्यूअर या एब्डोमिनल थ्रस्ट। ये एडल्ट में किया जाता है। इसमें क्या करना होता है कि पेशेंट को आप खड़ा करेंगे, उसके पीछे आप खड़ा होंगे, एक फिस्ट बनाएंगे जैसे इसने बना रखा है, ठीक है, और उस फिस्ट को कहाँ पे प्लेस करेंगे आप, बिटवीन, बिटवीन जाइफोइड प्रोसेस या between xiphoid and umbilicus, patient के अम्बिलिकस और जाइफोइड के बीच में आप उस फिस्ट को प्लेस करेंगे और परफॉर्म फाइव, पांच बार परफॉर्म करेंगे in and up movement, inward और अपवर्ड मूवमेंट, इनवर्ड और अपवर्ड मूवमेंट, इनवर्ड और अपवर्ड मूवमेंट, इस तरह से पांच बारी करेंगे तो ये फॉरेन बॉडी को रिमूव करने में हेल्प करेगा। ये हेमलिच मैन्यूवर आप यूज़ करते हैं एडल्ट के लिए और चाइल्ड के लिए। लेकिन अगर इन्फेंट में, इन्फेंट में अगर फॉरेन बॉडी एस्पायरेट हो गई है या इन्फेंट ने फॉरेन बॉडी का एस्पायरेट कर लिया तो उसके लिए आप चेस्ट थ्रस्ट, चेस्ट थ्रस्ट का यूज़ करते हैं, हेमलिच मैन्यूवर या एब्डोमिनल थ्रस्ट का यूज़ नहीं करेंगे। इन्फेंट के लिए आप चेस्ट थ्रस्ट, थ्रस्ट का यूज़ करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, five back slap, 5 बैक स्लैप और 5 chest thrust, 5 back slap and 5 chest thrust का यूज किया जाता है। इसमें क्या करेंगे, पेशेंट या इन्फेंट को प्रोन पोजीशन देंगे आप, ठीक है, पेशेंट को प्रोन पोजीशन देंगे। जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है या जो परफॉर्म कर रहा है वो पेशेंट को अपने हाथ में ले, बेबी को अपने हाथ में लेगा, इन्फेंट को अपने हाथ में लेगा और प्रोन पोजीशन देगा और उसके हेड को लोअर वाली साइड में रखेगा, यानी कि हेड को लोअर करेगा चेस्ट से, head lower than the chest, perform 5 back slap between shoulder blade, यानी कि जो स्केपुला होता है उसका स्केपुला के बीच में, दोनों स्केपुला के बीच में 5 बारी बैक स्लैप करेगा, ठीक है, बैक स्लैप करेगा 5 बारी और फिर इन्फेंट को सुपाइन पोजीशन देगा, हेड जो है वो वापस से उसके चेस्ट से नीचे रहेगा यानी कि लोअर रहेगा और फिर 5 चेस्ट कंप्रेशन करेगा, जैसे कि हम सीपीआर में इन्फेंट के लिए करते हैं इस तरह से, तो वो इससे फॉरेन बॉडी को बाहर निकाला जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन में मान लीजिए प्रेग्नेंट वुमेन जो है, तो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए आप हेमलिच मैन्यूवर या एब्डोमिनल थ्रस्ट मैन्यूवर यूज नहीं करेंगे, उसके लिए आप कौन सा यूज करेंगे, chest thrust, chest thrust, chest thrust को यूज किया जाएगा प्रेग्नेंट लेडी या ओबीज पेशेंट के लिए, चेस्ट थ्रस्ट को यूज किया जाएगा। और इसमें यहाँ पे patient health care provider pregnant lady को या ओबीज पेशेंट को अपने हाथ पे नहीं ले सकता, तो उसके लिए कोई भी ऐसे कंफर्ट या फ्लैट डिवाइस पे लेगा जिसमें उसका हेड जो है वो चेस्ट लेवल से नीचे होना चाहिए। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये इमेज जो आपको दिख रहा होगा ये है बेन सर्किट। बेन सर्किट में क्या देखिए, ये एक एम्बू बैग लगा हुआ है, ये एक डिवाइस है जो पेशेंट के ईटी ट्यूब से कनेक्ट होती है या टीपी से कनेक्ट होती है, और ये जो है ये ऑक्सीजन सिलेंडर से कनेक्ट रहता है, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन आ रही है, ये पेशेंट को डिलीवर हो रही है। अगर वो ऑक्सीजन ख़त्म हो गई या डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं या उसके साथ साथ में आपको और एयर पे देना है, तो उसको हम बोल रहे हैं ये एम्बू बैग की हेल्प से डिलीवर की जाएगी पेशेंट को। इसको हम बोलते हैं बेन सर्किट। बेन सर्किट का यूज़ हम कब करते हैं, जैसे तरह से एनेस्थीसिया मशीन में जो हमारा वेंटिलेशन सर्किट जो रहता है या वेंटी सर्किट जो रहता है, उसी की तरह ये बेन सर्किट काम करता है। इसको हम टेम्प्रेरीली यूज के लिए या एक बेसिक टीपी सिस्टम की तरह से हम इसको यूज करते हैं। इसको हम बोलते हैं बेन सर्किट। ये ग्रीन कलर का है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये है डोजी फ्लो रेगुलेटर या डोजी फ्लो मीटर। जब आपको एक डिजायर्ड अमाउंट पे कोई भी पेशेंट को कोई भी फ्लूइड या मेडिसिन डिलीवर करनी है, मान लीजिए आपको 20 M L, 5 M L, 2 M L पे कोई भी पेशेंट को डिलीवर करना है और आपके पास में जैसे इन्फ्यूजन पंप जो रहता है उससे हम डिलीवर करते हैं एक डिजायर्ड अमाउंट पे या एक रेगुलेटर यूज, रेगुलेटर या रेगुलेटरी अमाउंट में यूज़ करने के लिए। तो इसी तरह से ये डोसी फ्लोमीटर या डोजी फ्लो रेगुलेटर काम करता है। इसको आप, इसका एक साइड जो है पेशेंट के कैनुला से कनेक्ट हो जाता है या आईवी साइड से कनेक्ट हो जाता है, और इसको आप जो फ्लूइड है आपका उससे कनेक्ट कर देते हैं, यानी कि फ्लूइड्स और पेशेंट के बीच में ये डिवाइस कनेक्ट कर दी जाती है। और इसमें इसको आप रोटेट करेंगे, एक साइड में इसका मार्किंग रहता है 2 M L, 3 M L, 4 M L और साइड में एक निशान रहता है। अगर आपको 2 एम एल पे करना है तो 2 एम एल के साइड में लाएंगे उसको, 3 एम एल करना है तो 3 एम एल को, यानी कि एक साइड से इसको आप रोटेट कर सकते हैं, एक साइड में मार्किंग रहती है। 2 एम एल के साइड में आप इसको अगर ले आए तो इसका मतलब है कि 2 एम एल पर आवर के हिसाब से ये जो फ्लूइड है ये पेशेंट को डिलीवर होगा। अगर फोर पे ले आए तो फोर एम एल पर आवर के हिसाब से डिलीवर होगा। इसको हम बोलते हैं डोजी फ्लो रेगुलेटर या doji flow meter. Next image आपका है, इमेज में आपको दिख रहा होगा ये है साइन ऑफ हाइपोकैल्सीमिया दोनों। देखिए पॉजिटिव चोस्टिक साइन और पॉजिटिव ट्रोसिक साइन, यानी कि जब आप पेशेंट का बीपी कफ अप्लाई करके उसको इन्फ्लेट कर रहे हैं तो इस तरह से पेशेंट का हाथ हो रहा है, यानी कि देखिए तो इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव पॉजिटिव ट्रोसिव साइन। और पेशेंट को जब आप यहाँ से चिक पे टच कर रहे हैं तो ये पेशेंट का इस तरह से एक्सप्रेशन, ये आंख बंद हो रही है यहाँ पे, और ये जो लिप है ये अब ऊपर अपर अपर वाली साइड में मूवमेंट करा रहा है, इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव चेस्टिक साइन। ये जब पेशेंट में कैल्शियम का लेवल कम हो जाता है वहाँ पे देखने को मिलता है, इसको हम बोलते हैं हाइपोकैल्सीमिया के साइन होते हैं दोनों ही, पॉजिटिव चेस्टिक साइन और पॉजिटिव ट्रोसी साइन। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो इमेज आपको दिख रही होगी ये सिक्सटी हंड्रेड कार्डियक रेगुलर रिदम दिखा रहा है, पल्स रेट दिखा रहा है, ये मॉनिटर है, इसके स्विच है, ये पोर्ट होते हैं कनेक्ट करने के। ये इमेज जो है ये एक वेंटिलेटर है, सॉरी वेंटिलेटर नहीं मॉनिटर, ये एक मॉनिटर या कार्डियक मॉनिटर हम इसको बोलते हैं। इसमें एक तो पेशेंट का पल्स वाला केबल कनेक्ट होता है, एक टेम्परेचर वाला कनेक्ट होता है, एक ब्लड प्रेशर वाला केबल कनेक्ट होता है, और इनको एक इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी वाला केबल वो भी कनेक्ट होता है। ये जो पेशेंट को दिखा रहा है ये पेशेंट का रेस्पायर, ये पल्स रेट दिखा रहा है, ये इसका सेचुरेशन, सेचुरेशन वाला भी प्रोब होता है, इसमें सेचुरेशन प्रोब को दिखा रहा है, ये ब्लड प्रेशर वाला जो, यानी कि पेशेंट के वाइटल्स को मॉनिटर करने के लिए आप बेड साइड में जो मॉनिटर लगा के रखते हैं उसको हम बोल रहे हैं बेड साइड मॉनिटर या पोर्टेबल मॉनिटर भी ये हो सकता है, इसको हम बोलते हैं कार्डियक मॉनिटर। ये वाइटल्स लेने के काम में आता है। या जब पेशेंट का non invasive blood pressure monitoring जब करते हैं, या इन्वेजिव, इन्वेजिव और नॉन इन्वेजिव दोनों ही किया जाता है। नॉन इन्वेजिव का मतलब हो गया आप जब इसमें बीपी कफ लगा देंगे केबल में तो, और नॉन इन्वेजिव जो आप आर्टीरियल लाइन बीपी पेशेंट का ले रहे हैं, आर्टीरियल लाइन को इसमें कनेक्ट करके और जब ट्रांसड्यूसर की हेल्प से जब लेते हैं तो उसको बोलते हैं इन्वेजिव ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग। दोनों के ये काम में आता है। नेक्स्ट इमेज आप, ये इमेज आपको दिख रहा होगा, ये एक ऑक्सीजन टेंट या ऑक्सीजन हुड को हम इसको बोलते हैं। ये इसको ऑक्सीजन सप्लाई से कनेक्ट कर देते हैं, ये इससे ऑक्सीजन जो है अंदर आती है और ये इस वाले एरिया को कनेक्ट कर रही है, माउथ और नोज दोनों को कनेक्ट कर रही है, ये कवर कर रही है, इसको हम बोलते हैं ऑक्सीजन हुड या ऑक्सीजन टेंट। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा म्यूकस स्पेसिमेन ट्रैप्स, इसको बोलते हैं म्यूकस स्पेसिमेन एक्सट्रैक्टर भी बोलते हैं इसको हम। देखिए ये जो है इस तरह से यूज़ में लिया जाता है जिस पेशेंट को आप एक्सपेक्टोरेट नहीं करा सकते, यानी कि जो पेशेंट एक्सपेक्टोरेट नहीं कर सकता या जिस पेशेंट को ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब लगा हुआ है वहाँ पे आपको उसके म्यूकस का सैंपल लेना है तो आप कैसे लेंगे। इसके साथ में एक और केबल रहती है, उसको आप पेशेंट के एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन या ट्रैकिया के अंदर डाल देते हैं ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब से, और इस वाले एरिया को आप ओपन करके जो पेशेंट का जो वैक्यूम सक्शन या बेड साइड वैक्यूम सक्शन जो रहता है उससे कनेक्ट कर देंगे, तो ये सक्शन करेगा तो यहाँ पे भी नेगेटिव सक्शन क्रिएट होगा और नेगेटिव सक्शन की वजह से यहाँ से पेशेंट से जो स्पुटम है या जो म्यूकस है वो अंदर आएगा। फिर आप इसको डिस्कनेक्ट कर देंगे और जो नीचे इसका जो कैप होता है उसको लेकर के यहाँ पे क्लोज कर देंगे, तो इस तरह से आप पेशेंट का ये सैंपल म्यूकस का ले पाएंगे। इसको बोलते हैं mucus specimen traps. Next image आप, ये इमेज जो आपको दिख रहा होगा इसको हम बोलते हैं स्वान गैंज कैथेटर या पल्मोनरी आर्टरी कैथेटर।
पल्मोनरी आर्टरी कैथेटर या स्वान गंज कैथेटर, ये या राइट हार्ट कैथेटर या राइट हार्ट कैथेटर भी इसको हम बोलते हैं। ये बैलून टिप्ड होता है, कैथेटर होता है। पल्मोनरी आर्टरी में जब कैथेटर डालते हैं तो इसका, या कैथेटराइजेशन राइट हार्ट में करते हैं तो इसको हम बोल रहे हैं स्वान गंज कैथेटर। और ये पल्मोनरी आर्टरी में या राइट हार्ट में डाला जाता है, ठीक है। राइट हार्ट के कैथेटराइजेशन या पल्मोनरी कैथेटराइजेशन भी किया जाता है, इसका नाम बोलते हैं। और ये पल्मोनरी आर्टरी का प्रेशर मेजर करने के लिए, राइट हार्ट की हीमोडायनेमिक प्रोफाइल को चेक करने के लिए ये यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये एक इमेज जो है ये कोटरी पेंसिल है, ये कोटरी पेंसिल है, ये इसका केबल है और ये कोटरी मशीन से कनेक्ट होने वाला पोर्ट है। तो इसको हम बोल रहे हैं कोटरी, ये कोटरी नहीं है, ये कोटरी पेंसिल है, केबल है और ये पोर्ट है जो इलेक्ट्रिक कोटरी मशीन के पोर्ट में कनेक्ट होगा। कोटरी मशीन जो आती है उसके में जा करके कनेक्ट होता है। ये एक monopolar, monopolar cautery pencil, monopolar cautery pencil है। अगर बाइपोलर की हम बात करें तो जो बाइपोलर पेंसिल जो होती है उसमें इस तरह से दो, जैसे हमारे ट्यूनिंग फोर्क में होते हैं, इस तरह से दो साइड या दो एंड होते हैं और ये पेंसिल है, ये जो कट और कट करने का काम करती है। मोनोपोलर से हम कट और कोगुलेट दोनों चीज़ें एक साथ में कर पाते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये देखिए इस तरह से ये लगाया हुआ है पेशेंट को। Milwaukee brace is used in treatment of spinal curve, इसको हम बोलते हैं मिल्क वे की ब्रेस। जो पेशेंट जिनका स्पाइनल का कर्वेचर रहता है उनको ट्रीट करने के लिए मिल्की वे ब्रेसेस का यूज किया जाता है। नेक्स्ट इमेज आप, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा होगा, ये इसको हम बोलते हैं ओरोफेरिंजियल, ओरोफेरिंजियल एयरवे। देखिए कंफ्यूज नहीं होइएगा, एक था ये तो है ओरोफेरिंजियल एयरवे और एक है लेरिंजियल मास्क एयरवे जो हमने पहले पढ़ा था। तो लेरिंजियल मास्क एयरवे जो उसका अलग पर्पज है और इसका अलग पर्पज है। ये आप पेशेंट के ओपन एयरवे को मेंटेन करने के लिए यूज़ कर रहे हैं और इसका मेन पर्पज क्या है कि पेशेंट का जो टंग है उसको आपस वापस से एपिग्लोटिस को कवर नहीं कर पाए, यानी कि जो पेशेंट की जो टंग है वो एपिग्लोटिस को कवर नहीं करे, उसको प्रिवेंट करने के लिए आप इसका यूज़ करते हैं। इसको हम बोलते हैं ओरोफेरेंजियल एयरवे। और ये क्वेश्चन लेरिंजियल एयरवे का और ओरोफेरेंजियल एयरवे का दोनों ही एम्स एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये एक सिरिंज है, इसको हम बोलते हैं टूमे सिरिंज। टूमे सिरिंज जो है इसका मेन काम क्या है, इरिगेशन, इरिगेशन या इवैक्यूएशन ऑफ ब्लैडर। ब्लैडर को इरिगेट करने या इसको इवैक्यूएट करने के लिए ये टूमी सिरिंज का यूज किया जाता है। ये इसको कॉमनली हम टी यू आर पी वाले ट्रांसयूरेथ्रल रिसेक्शन ऑफ प्रोस्टेट्स का जब सर्जरी किया जाता है उस पेशेंट में ब्लड क्लोट की वजह से जो यूरेथ्रा है या जो ब्लड का ड्रेनेज जो होता है, जो हम ग्लिसरॉल यूज करते हैं या नॉर्मल सलाइन जो यूज करते हैं उसका क्लोट हो जाने की वजह से या ब्लीडिंग होने की से जो क्लोट आएगा, क्लोट की वजह से यूरेथ्रा से कम्प्लीटली ड्रेन आउट नहीं हो पाता है, तो वहाँ पे हम फ्लश करने के लिए, इरिगेशन करने के लिए, इवैक्यूएट करने के लिए इस सिरिंज का यूज़ करते हैं। इसको हम बोलते हैं टोमी सिरिंज। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये है वॉल सक्शन यूनिट, यानी कि दीवार पे लगा होता है, सक्शन यूनिट है। इसका एक जो है वो एंड है जो आप पेशेंट से कनेक्ट करके रखते हैं, या पेशेंट ये कैथेटर है या जो नेजल कैथेटर से या जो सक्शन कैथेटर होता है उससे कनेक्ट कर देंगे, और ये वाला जो है ये वैक्यूम सक्शन क्रिएट रहेगा, कनेक्ट रहेगा। यहाँ पे आप इस वाल को ओपन करेंगे, यहाँ से प्रेशर को आप बढ़ा सकते हैं। जो प्रेशर की रीडिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा कि हंड्रेड एम एम एच जी है, वन ट्वेंटी है, इससे ज़्यादा है। और ये जो ऊपर वाला जो है ये फ्री, और एक फ्री का मतलब होगा कि यह अपने आप ही प्रेशर को लेगा, सक्शन अपने आप ही क्रिएट करेगा। और एक साइड में आप जिसको कंट्रोल करके सक्शन लेंगे तो ये उसको एक साइड में करेंगे तो ये कंट्रोल सक्शन रहेगा, और एक साइड में टर्न करेंगे तो ये फ्री सक्शन रहेगा। और यहाँ पे जो रोटेटरी प्लग जो लगा हुआ है, ये जो सक्शन का वॉल्यूम आपको कितना रखना चाहिए, सक्शन का प्रेशर आप कितना रखना चाह रहे हैं, उसको मेजर करने के लिए काम में आता है। ठीक है, इसको हम बोलते हैं wall suction unit. Next image आपका, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये सब है कि पेशेंट का प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा है, पोजीशन कौन सी है मदर के पेल्विस में जब एंट्री कर रहा है तब। देखिए ये मान लीजिए मदर का पेल्विस है तो ये एंटीरियर साइड हो गया, ठीक है, ये हो गया पोस्टीरियर साइड, ये लेफ्ट मदर का पेल्विस का लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है। अब बेबी अगर इस तरह से मदर के पेल्विस में आ रहा है, यानी कि बेबी का ऑक्सीपुट जो है वो पीछे वाली साइड में है, पोस्टीरियर वाली साइड में, तो इसको हम बोलते हैं राइट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। ठीक है, बेबी का ऑक्सीपुट जो है वो पीछे वाली साइड में है और लेफ्ट वाली साइड में ट्विस्ट हो रखा है, तो इसको हम बोलते हैं लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। ये राइट साइड में हो रखा है तो इसको राइट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। ठीक है, इसमें ऑक्सीपिट जो है वो ट्रांसवर्स हो रखा है, पोस्टीरियर वाली साइड में नहीं है, और राइट साइड में हो रहा है तो इसको हम बोल रहे हैं राइट ऑक्सीपिटो ट्रांसफर। इसमें लेफ्ट साइड में हो रहा है तो लेफ्ट ऑक्सीपिटो ट्रांसफर। ठीक है, यहाँ पे बेबी का पोस्टीरियर ये जो ऑक्सीपुट है वो मदर के सिम्फाइसिस प्यूबिस या पेल्विस के एंटीरियर वाली साइड में, इसको हम बोल रहे हैं राइट ऑक्सीपिटो एंटीरियर, और ये लेफ्ट साइड से हो रहा है एंटी ऑक्सीपिटो एंटीरियर साइड में, तो इसको हम बोल रहे हैं लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर। देखिए जो लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर जो है, यानी कि ये वाला पोजीशन जो है लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर, ये इसको हम बोलते हैं फर्स्ट वर्टेक्स, फर्स्ट वर्टेक्स बोलते हैं left anterior, left occipito anterior. यानी कि जब भी वर्टेक्स प्रेजेंटेशन होगा तो लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर पोजीशन आपको मोस्ट कॉमनली देखने को मिलेगी। ठीक है, जब ऑक्सीपिटल या वर्टेक्स प्रेजेंटेशन जब रहेगा तो बेबी जब प्रेजेंट होगा तो वो लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर वाली पोजीशन में प्रेजेंट होगा, और ये वर्टेक्स प्रेजेंटेशन में मोस्ट कॉमनली जो पोजीशन आपको देखने को मिलेगी वो लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर पोजीशन देखने को मिलेगी, और इसी को हम बोलते हैं फर्स्ट वर्टेक्स। नेक्स्ट इमेज आपका ये जो ट्रे आपको दिख रही है इसको हम किडनी डिश या किडनी ट्रे भी बोलते हैं। ये पेशेंट के वेस्ट को कलेक्ट करने के लिए, स्पुटम वगैरह को कलेक्ट करने के काम में आती है। नेक्स्ट इमेज आप, नेक्स्ट इमेज आपको जो दिख रहा है ये एक कोटरी मशीन है। देखिए जो हम कोटरी की बात कर रहे थे वो कोटरी पेंसिल था, ये हमारा कोटरी मशीन है। ये देखिए मशीन से ये केबल हमारा कनेक्टेड है, ये कोटरी केबल है और ये पैड है।
यानी कि आप पैड को पेशेंट की बॉडी पे जहाँ पे बाल नहीं है वहाँ पे लगाएंगे। मान लीजिए लोअर एब्डोमेन में लगा दिया है या अपर चेस्ट में लगा दिया है या बैक में लगा दिया है, जहाँ पे आप सर्जरी कर रहे हैं उसके पास में कॉमनली इसको लगाया जाता है। ये पैडल है जो पेशेंट, जो सर्जन है इसको कंट्रोल करेगा अपने पैर से प्रेस करके, या इसके अलावा जो पेंसिल आपकी है यहाँ पे भी दो स्विच होते हैं उनसे भी कंट्रोल करता है। अगर हैंड से कोई स्विच यूज कर रहा है या हैंड से कंट्रोल करना चाहता हो तो इन स्विच को यूज करेगा, और अगर पैर से यूज करना चाह रहा है तो इसको यूज करेगा। ये एक मोनोपोलार पेंसिल या मोनोपोलार कॉटरी मशीन यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। इसमें यहाँ पे आप कट और कोगुलेट का जो वैल्यू है उसको चेंज करते रहते हैं। डॉक्टर जैसे सर्जन जैसे आपको बोलेगा वैसे वैसे आपको इसको चेंज करना है। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये इमेज आपको दिख रहा होगा, ये एक नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब है, एनजी ट्यूब भी इसको हम बोलते हैं या राइल्स ट्यूब भी इसको हम बोलते हैं। ये अलग अलग साइज़ में आती है, अलग अलग पेशेंट का एज क्या है, पेशेंट का एज ग्रुप क्या है, उसके हिसाब से ये यूज़ में की जाती है। ये पेशेंट को कोई भी फूड देना है या ड्रेन आउट वॉश आउट करना है, स्टोमक कंटेंट को लवाज करना है, ठीक है, उसके लिए हम इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट इमेज आपका है, अगर यहीं पे हम बात कर लें कि नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब जो है उसका लेंथ कितना होता है, तो उसके लेंथ की अगर हम बात करें तो उसकी लेंथ 105 सेंटीमीटर होती है। नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब की लेंथ जो है 105 सेंटीमीटर होती है। अगर फ्रेंच की यानी कि साइज़ की बात करें तो इन्फेंट के लिए हम 5 से 8 फ्रेंच का यूज़ करते हैं और चाइल्ड के लिए हम 10 से 12 फ्रेंच का नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब यूज़ करते हैं और एडल्ट के लिए अगर हम बात करें तो एडल्ट के लिए हम 14 से 18 फ्रेंच का नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये इमेज है, ये एक इवाल्ड ट्यूब का इमेज है। इवाल्ड ट्यूब ये एक ओरोगैस्ट्रिक ट्यूब होती है, ओरोगैस्ट्रिक या नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब की तरह ही होती है। इसमें ये जो फनल शेप है ये बाहर वाली साइड में रहता है, ये पेशेंट के स्टोमक के अंदर डाला जाता है। आप इसमें जो पेशेंट को पोजीशन दे करके उसको डाल देते हैं तो फिक्स करने के बाद में इसमें आप फ्लूइड देते हैं या नॉर्मल सलाइन देंगे या वॉश करने के लिए जो भी चीज़ आप पेशेंट के स्टोमक कंटेंट को वॉश करने के लिए जो देते हैं, यानी कि गैस्ट्रिक लवाज में जो दिया जाएगा वो स्टोमक वॉश के लिए हम यहाँ पे सब इस फनल से डाल के देंगे। और लार्ज बोर ल्यूमन ट्यूब होती है ताकि स्टोमक कंटेंट को अच्छे से वॉश करके बाहर से निकाला जा सके। इसमें डालने के बाद में या इसके साथ में ही हम आगे ये डबल ल्यूमन है तो डबल ल्यूमन के अगर आपके पास डबल ल्यूमन ट्यूब है तो इसको एक साइड से सक्शन से कनेक्ट कर देते हैं और एक साइड से वॉश के साथ में कनेक्ट करते हैं, तो जो फ्लूइड डलता रहता है और सक्शन से जब ये अंदर जाएगा तो वॉश होकर के जो सक्शन वाला फ्लूइड है वो आता रहता है। इस तरह से इसका गैस्ट्रिक लवाज में यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है ये डिस्पोजेबल एनोस्कोप का इमेज है। डिस्पोजेबल एनोस्कोप ये एनस को विजुअलाइजेशन करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। डिस्पोजेबल एनोस्कोप आप इनको बोलते हैं और जैसे प्रोक्टोस्कोप होता है होता है हमारा, उसी तरह से ये यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आपका, ये जो इमेज आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं ball for retractor. Ball for retractor, ball for retractor जो ये एक सेल्फ रिटेनिंग रिट्रैक्टर है, यानी कि इसको आप लगा करके आप फिक्स कर सकते हैं, इसको दोबारा से पकड़ने की जरूरत नहीं है, अपने आप ही रिटेन करके रखेगा। सेल्फ रिटेनिंग रिट्रैक्टर है और ये बॉल फॉर एब्डोमिनल रिट्रैक्टर के नाम से इसको जानते हैं। ये हमें जैसे एब्डोमिनल प्रोसीजर या एब्डोमिनल सर्जरी जो की जाती है, सिजेरियन सेक्शन जो हम करते हैं या जो बावल रिसेक्शन की जो सर्जरी की जाती है उसमें इसको यूज में लिया जाता है। एब्डोमिनल सर्जरी में, सिजेरियन सेक्शन में या बाउल रिसेक्शन सर्जरी जो हम करते हैं उसमें इसको यूज किया जाता है। बॉल फॉर रिट्रैक्टर है और सेल्फ रिटेनिंग रिट्रैक्टर की तरह यह काम करता है। नेक्स्ट इमेज आपका है। नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा होगा, ये इमेज जो है ये पैचीमीटर का इमेज है। पैचीमीटर, ये पैचीमीटर इस तरह का होता है। ये पैचीमीटर का इमेज है। इसका मेन काम क्या है, ये पैचीमीटर जो है ये कॉर्निया, आई का जो कॉर्निया है, आई का जो कॉर्निया है उसकी थिकनेस को मेजर करता है। आई के कॉर्निया की थिकनेस को मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट काम में आता है। इसको हम बोलते हैं पैचीमीटर। नेक्स्ट इमेज आपका है, ये जो इमेज है आपको दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं नीडल होल्डर। यहाँ पे नीडल को होल्ड किया जाता है, ये यहाँ से लॉक हो जाता है। सूचरिंग करने के लिए जब सूचर को यूज़ करते हैं तो यहाँ पे नीडल को प्लेस करते हैं और सब सूचरिंग करते हैं तो इस नीडल से यहाँ से नीडल को होल्ड करके सूचर लगाया जाता है। इसको हम बोल रहे हैं नीडल होल्डर। नेक्स्ट इमेज आपका, ये इमेज आपको दिख रहा होगा फोटोथेरेपी मशीन है। फोटोथेरेपी जब न्यूबॉर्न का करते हैं हम, जब उसको जॉन्डिस रहता है तब ये फोटोथेरेपी मशीन या यूज में ली जाती है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं वेंट्यूज। क्या बोलते हैं? वेंट्यूज। ये जो वैक्यूम डिलीवरी जब की जाती है तो उसमें यूज़ किया जाता है। जो वैक्यूम डिलीवरी हम करते हैं उसमें ये यूज़ किया जाता है। ये वैक्यूम डिलीवरी के लिए यूज़ में लिया जाने वाला वेंट्यूज कप है। इसका अगर इंडिकेशन की हम बात करें, यानी कि इसको हम कब यूज़ कर सकते हैं, जब पेशेंट का सिफेलिक प्रेजेंटेशन है बेबी का, सर्विक्स डायलेशन छः सेंटीमीटर से ज़्यादा हो चुका है, ठीक है, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन जो इनफेक्टिव नहीं है या इफेक्टिव नहीं है, सफिशियंट नहीं है कि डिलीवरी हो सके, और फीटल हेड जब इंगेज हो चुका है तब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन की हम बात करें, यानी कि अगर प्रेजेंटेशन वर्टेक्स प्रेजेंटेशन के अलावा है तो क्या आप इसको यूज़ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। यानी कि other presentation, presentation other than vertex, यानी कि वर्टेक्स के अलावा जो भी प्रेजेंटेशन है उसमें हम इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। प्रीटर्म बेबी है तो भी हम यूज़ नहीं करेंगे, ये इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन है। या बेबी को कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, जैसे माइक्रोसोमिया है या तो साइज बड़ा है, या fetal coagulation disorder, suspected fetal coagulation disorder अगर बेबी में है तो भी हम इसको नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ब्लीडिंग होने के चांसेस हैं। ब्लीडिंग होगी तो आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बेबी अभी तक मदर के वूम्ब में यानी कि यूट्राइन कैविटी के अंदर ही है। तो इसको हम कहाँ पे प्लेस करते हैं, मान लीजिए ये कोई भी पेशेंट बेबी है आपके पास में, ठीक है, ये उसका स्कैल्प मैं आप यहाँ पे बना रहा हूँ, ये स्कैल्प हो गया, ये इसका एंटीरियर फॉन्टेनिल है, ठीक है, और ये पोस्टीरियर फॉन्टेनिल है। तो पोस्टीरियर फॉन्टेनिल के पास में occiput flexion point, occiput Flexion point. Occiput flexion point ये वाला एरिया है, इसको हम बोलते हैं ऑक्सीपुट फ्लेक्शन पॉइंट। यहाँ पे हम इसको प्लेस कराते हैं। इसको प्लेस कराएंगे तो हम इसका जो सक्शन प्रेशर रखेंगे वो zero point two K G per centimetre square. Initial pressure हम रखते हैं zero point two K G per centimetre square, ये इनिशियल प्रेशर है और इस प्रेशर को हम बढ़ाएंगे जीरो पॉइंट एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर से, ठीक है। इनिशियल प्रेशर रखेंगे जीरो पॉइंट टू, मैक्सिमम रख सकते हैं zero point eight K G per centimetre square. तो जीरो पॉइंट टू इनिशियल रहेगा, जीरो पॉइंट एट मैक्सिमम रख सकते हैं। तो जीरो पॉइंट टू से और जीरो पॉइंट एट तक लाने के लिए आप इसको मैक्सिमम टेन मिनट्स दे सकते हैं और जीरो पॉइंट एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर की स्पीड से आप इसको बढ़ाएंगे और zero point eight K G per centimetre square जो ये मैक्सिमम रह सकता है, इसको आप ट्वेंटी फाइव मिनट से ज़्यादा यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ट्वेंटी फाइव मिनट से ज़्यादा आपको यूज़ ये नहीं करना है। और इसकी वजह से बेबी में जो स्कैल्प का जो है स्वेलिंग देखने को मिल सकती है, उसको हम बोलते हैं कैपुट सक्सेंडम, कैपुट सक्सेंडम। और जो ये आर्टिफिशियली कैपुट सक्सेंडम जो डेवलप होता है उसको हम बोलते हैं चिंगोन। और चिंगोन जो है ये डिलीवर, ये डिसअपियर हो जाता है डिलीवरी के दो से तीन घंटे के बाद में चिंगोन जो है वो डिलीवर, वो सॉरी डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये डिवाइस जो हमारी ये क्या है, वेंट्यूज कप है, सक्शन डिलीवरी में यूज़ में लिया जाता है। नेक्स्ट इमेज आप, नेक्स्ट इमेज आपको जो दिख रहा है इसको हम बोलते हैं बल्ब सिरिंज। बल्ब सिरिंज, ये जो हमारी एसेप्टो सिरिंज होती है उसके अंदर भी एक इसी तरह का बल्ब लगा रहता है। ये मान लीजिए एसेप्टो सिरिंज है आपकी और उसके अंदर भी इसी तरह का लगा रहता है, लेकिन ये एसेप्टो सिरिंज में वैक्यूम क्रिएट करता है। यहाँ पे ये बल्ब सिरिंज जो है ये use to clear newborn nasal secretion, ये न्यूबॉर्न के नेजल सीक्रेशंस को क्लियर करने के काम में ली जाती है। नेक्स्ट इमेज, नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, वुंड डिसेंस। वुंड डिसेंस का मतलब क्या होगा कि separation of wound edges. Wound के एज जो है, एक तो ये एज है और ये एज है, ये आपने सूचरिंग किया हुआ है सर्जरी के बाद में, ठीक है। अब ये दोनों वुंड जो है वो सेपरेट हो गए हैं। देखिए यहाँ से सूचर्स लूज हो जाने की वजह से या किसी दूसरे रीजन से ये दोनों वुंड जो है यहाँ पे पास पास में, लेकिन यहाँ पे दोनों सेपरेट हो गए, दूर दूर हो गए, तो इसको हम बोलते हैं वुंड डिसेंस। नेक्स्ट इमेज आपको दिख रहा होगा, ये है एविसरेशन, वुंड एविसरेशन भी इसको हम बोलते हैं। देखिए ये आपके वुंड एज हैं, ये दोनों यहाँ पे दूर दूर हो गए, यहाँ पे सील सूचरिंग आपने किया हुआ है पास पास में है, लेकिन बीच में से ये दूर हो गए, तो दूर हो गए वुंड एज, इसको हम बोलते हैं वुंड डिसेंस, ठीक है। और वुंड डिसेंस हो जाने के बाद में उसमें से अगर कोई इंटरनल ऑर्गन बाहर की तरफ आ जाता है तो उसको हम बोलते हैं एविसरेशन। जैसे यहाँ पे ये इंटेस्टाइनल लूप जो है ये बाहर आया हुआ है तो इसको हम बोलते हैं एविसरेशन।
नेक्स्ट इमेज आपका, ये इमेज जो आपको दिख रहा है ये ट्यूनिंग फोर्क का इमेज है, जो हम हियरिंग टेस्ट जब करते हैं तो उसमें इसको यूज किया जाता है। कंडक्शन वाले में जब हम इसको प्लेस करेंगे तो पेशेंट का जो मीडियल पार्ट है या बॉडी की जो मीडियल लाइन है या नेजल लाइन जो है उसके ऊपर हम इसको प्लेस करते हैं और वाइब्रेशन को फील किया जाता है। ये ट्यूनिंग फोर्क का इमेज है। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं Malecot catheter. Malecot catheter, Malecot catheter का क्या काम है? ये जो आ, हम रीनल, रीनल या जो ब्लैडर सर्जरी जब की जाती है, रीनल और ब्लैडर सर्जरी जब हम करते हैं तो उसमें से ड्रेन आउट को, ड्रेन को बाहर निकालने के लिए इस कैथेटर को हम प्लेस कर देते हैं। इसको वापस से कैथेटर बैग के साथ में कनेक्ट कर देते हैं तो यहाँ से जो फ्लूइड या जो ड्रेन है वो बाहर निकलता रहता है। तो इसको हम बोलते हैं मेल कोट कैथेटर। ये सर्जरी के काफ़ी लंबे टाइम बाद तक पेशेंट के अंदर लगा रहता है ताकि जो फ्लूइड और जो ड्रेन है उसको बाहर निकाला जा सके। नेक्स्ट इमेज आपका है, नेक्स्ट इमेज जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं बेड क्रेडल। इसको इस तरह से लगाया जाता है पेशेंट को, यानी कि पेशेंट को कोई ऐसा ड्रेसिंग हो रखा है जिससे कि आप टॉप लिनन को टच नहीं कराना चाहते, इन्फेक्शन होने के चांसेस रहेंगे, या पेशेंट को बर्न पेशेंट है उस पर आप उसकी स्किन सरफेस पे या बर्न एरिया पे या स्कार जो उसको हो रखा है उस पर आप इसको टॉप लिनन पेशेंट की जो है उसको कवर या टच नहीं कराना चाहेंगे क्योंकि पेशेंट को इन्फेक्शन हो सकता है और प्रॉब्लम्स या पेन हो सकता है। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम बेड क्रेडल का यूज़ करते हैं ताकि पेशेंट को कवर भी किया जा सके और उसकी जो टॉप क्लोथिंग है उसको वुंड या और जो उसके स्कार है उसके कॉन्टैक्ट में आने से अवॉइड किया जा सके। जैसे हाइपोस्पेडिसिस वाले या एपिस्पेडिसिस की जब सर्जरी की जाती है तो पेशेंट को जो कैथेटर या जो कैथेटर जो लगाया जाता है उसको या जो ड्रेसिंग को टच करने या टॉप क्लोथिंग से अवॉइड करने के लिए भी हम बेड क्रेडल का यूज करते हैं। नेक्स्ट इमेज आपके अगले सेशन जो हम लेके आएंगे तब शुरू करेंगे वहाँ से। तब तक के लिए आप हमारे साथ में बने रहिए और हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए। Thank you.